नमस्कार और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC, CGL एंड CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें आज हमारा जो टॉपिक रहने वाला है यह boat and stream यानी नाव एवं धारा। टाइम स्पीड डिस्टेंस का तीसरा वीडियो है ये। तो पार्ट वन वीडियो में और पार्ट टू वीडियो में जो चीजें हमने सीखी वो यहाँ पर बिल्कुल एप्लीकेबल है, यानी कि speed is equal to distance upon time. इसके ऊपर मैंने बात किया था फर्स्ट वीडियो में, जिसमें कि हमने तीन तीन यहाँ पर रेशियोज अलग-अलग देखे थे, यूनिट कन्वर्जन सीखा था। साथ ही साथ हमने क्या देखा था, तो हमने देखा था यहाँ पर एवरेज स्पीड, और फिर हमने सेकंड पार्ट में relative speed देखा। तो ये सारी चीजें यहाँ पर भी एप्लीकेबल है। जब हम इसके क्वेश्चंस की बात करें boat and stream के, तो आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं उसका लेवल इजी टू मॉडरेट होता है, ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं आता है। लेकिन फिर भी आपको कंफ्यूजन इसलिए क्रिएट हो जाता है और डिफिकल्ट इसीलिए लगता है क्योंकि यहां पर चार अलग-अलग तरीके के स्पीड होते हैं। Speed is equal to distance upon time, ये हमें पता है, लेकिन यहां जब स्पीड लगाने जाते हो तो चार स्पीड रहते हैं, तो हम ये कंफ्यूज हो जाते हैं कि कब कौन सा स्पीड लगाना है। तो पहले मैं इस कंफ्यूजन को दूर कर लेता हूं, पहले समझ लेते हैं सारी चीजों को, उसके बाद फिर हम इसके क्वेश्चंस लगाएंगे। हमारे यूट्यूब चैनल पर आप अगर नए हैं तो यहां पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि सारे जो वीडियोस हैं वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहे हैं। SSC, CGL, CHSL का बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ आपका प्रिपरेशन हो रहा है। ठीक है, चलिए अब मैं यहां पर इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। तो मैंने जैसे कि बताया आपको यहां पर चार प्रकार के स्पीड है, तो चार प्रकार के स्पीड क्या है उसको समझिए। देखिए ये नाव है, ये नाव जो है इस नदी में बह रही है, या आप समझ सकते हैं कि यहां पर एक नदी है जो कि बह रही है और साथ में ये नाव है। इस नाव का जो स्पीड होता है उसको हम एक्स कहते हैं। ये एक्स क्या है, शांत जल में यानी कि स्टिल वाटर में जो बोट की स्पीड है उसको हम एक्स से डिनोट करते हैं। आप लोग अलग-अलग बुक्स फॉलो कर रहे होंगे, लेकिन हम यहां पर जो कनोटेशन फॉलो करेंगे उसमें यह है कि एक्स जो है, एक्स है आपके बोट की स्पीड शांत जल में। ये धारा की भी अपनी स्पीड होती है, धारा जब बहती है तो इसकी अपनी स्पीड होती है, तो उसको हम क्या कहेंगे, वाई। ठीक है, तो बोट की चाल जो है शांत जल में एक्स होती है और बोट की धारा की चाल जो है वो आपकी होती है वाई। इसको आप याद रख लीजिए, एक्स का मतलब शांत जल में बोट की चाल, वाई का मतलब जो है आपके नदी की चाल। ठीक, अब देखिए ये एक्स और वाई से रिलेटेड दो और स्पीड निकलते हैं। एक बार इन दोनों को जोड़ने पर एक स्पीड निकलता है, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करने से एक स्पीड निकलता है। तो ये दोनों स्पीड क्या है उसको समझ लीजिए। तो देखिए यहां से दो स्पीड जो बनते हैं वो है एक downstream केस का स्पीड, एक होता है upstream केस का स्पीड। downstream स्पीड को मैं डीएस से रिप्रेजेंट करूंगा और upstream स्पीड को मैं यूएस से रिप्रेजेंट करूंगा। ठीक, अब देखिए समझिए यहां से होता क्या है, downstream का मतलब क्या, upstream का मतलब क्या है। आप लोग देख रहे होंगे कि ये जो है, ये जो नाविक है, ये जो बोट मैन है, ये इसको बोट को लेफ्ट टू राइट चला रहा है। मतलब डायरेक्शन ऑफ बोट क्या है, तो डायरेक्शन ऑफ बोट यहां एरो लगा हुआ है, इस तरफ बह रही है। upstream केस की बात करें तो ये जो व्यक्ति है ये इस बोट को इस तरफ बहा रहा है, मतलब कि इस तरफ खींचने की कोशिश कर रहा है। तो आपने देखा यहां पर एरो जो है इस डायरेक्शन में। अब देखिए ये बोट का डायरेक्शन जो है वो स्ट्रीम के साथ है कि स्ट्रीम के अगेंस्ट है, मतलब नदी जिस दिशा में बह रही है उसके साथ है कि उसके विरुद्ध है, ये डिटरमाइन करता है कि downstream केस है कि upstream केस है। आप देख रहे होंगे डायरेक्शन ऑफ स्ट्रीम जो है वो लेफ्ट टू राइट है, यानी कि यहां पर डायरेक्शन ऑफ स्ट्रीम जो है लेफ्ट टू राइट है। तो धारा की दिशा में जब बोट बहती है, यानी इसी दिशा में बहेगी, तो इसको हम क्या कहेंगे, downstream केस। और धारा की विपरीत दिशा में जब बोट बहती है तो इसको हम क्या कहेंगे, upstream केस। ठीक है, कैसे याद रखें, देखिए आपको यह समझना है, नदी जो है यानी स्ट्रीम जो होती है ये हमेशा ऊंचे स्तर से नीचे की ओर बहती है। पहाड़ी इलाके से नदी निकलती है और समंदर की ओर बहती है, मतलब ऊपर से नीचे की ओर बहती है। मतलब अगर स्ट्रीम ऐसे बह रही है तो मतलब स्ट्रीम कुछ इस डायरेक्शन में बह रही होगी, ऊपर से नीचे की ओर। तो आप खुद ही बताइए कि जब ये धारा की दिशा में बहेगा तो नीचे की ओर बहेगा, तो धारा की दिशा का मतलब क्या हो गया, downstream केस। और जब ये ऊपर बहेगा, इस तरीके से बहना चालू करेगा, मतलब समझिए कि धारा की विपरीत दिशा में जा रहा है, मतलब ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहा है, इसलिए इसको upstream केस कहेंगे। समझ में आ गया downstream और upstream का डिफरेंस। अब मैं यहां पर चारों चीजों को कनेक्ट करता हूं, एक्स, वाई, डी एस और यू एस के ऊपर फॉर्मूलाज क्या है इसको हम देख लेते हैं, उसके बाद फिर हम आएंगे इसके सवालों में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक, तो जैसे कि मैंने आपको बताया चार तरीके के स्पीड है। हमें क्या पता है भाई, तो हमें पता है speed equal to distance upon time. Speed बराबर होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। लेकिन दिक्कत यह है कि यहां पर स्पीड जो है ये चार तरीके के स्पीड होते हैं, एक होता है एक्स, दूसरा होता है वाई, तीसरा है भाई डी एस और चौथा क्या है तो यूएस। ठीक है, तो एक्स का मतलब है स्पीड ऑफ बोट, एक्स क्या है, speed of boat in still water, in still water. ठीक है, इसका नोट्स बना के रखिए बढ़िया से ताकि आपको सारी चीजें समझ में आए। मतलब कि शांत जल में, शांत जल में, ठीक, नाव की जो चाल है, नाव की जो चाल है या गति है, इसको हम क्या कहते हैं, तो एक्स से हम रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस चीज का आप बढ़िया से नोट बना के रखिए कि एक्स का मतलब क्या है, शांत जल में नाव की चाल, यानी कि ये बोट का स्पीड है एक्स। ठीक, कहां पर, तो शांत जल में। तो बोट के यहां पर तीन स्पीड है। ये वाई जो है ये है स्ट्रीम का स्पीड। वाई का मतलब क्या है, speed of stream, speed of stream. ठीक, मतलब कि स्ट्रीम की जगह पे कहीं-कहीं आपको रिवर भी दिखने को मिल सकता है, या फिर आपको यहां पर, अ, करंट भी देखने को मिल सकता है, या फिर आपको यहां पर फ्लो भी देखने को मिल सकता है। यानी कुल मिलाकर जिस गति से नदी बह रही है, ये नदी को बहने का जो स्पीड है उसको हम क्या कहेंगे, वाई कहेंगे। ठीक है, बात समझ में आ गई वाई क्या है। देखिए तो मैं यहां पर हिंदी में भी लिख देता हूं, यानी कि नदी की जो गति है, ठीक है, ये क्या है, नदी की चाल या स्ट्रीम की चाल। ठीक है, तो नदी की चाल जो है उसको हम लिख सकते हैं इस तरीके से, या आप इसको धारा की चाल भी लिख सकते हैं, धारा की चाल। ठीक, तो जिस तरीके से धारा बह रही है उसको हम क्या कहेंगे, वाई कहेंगे। ठीक, अब देखिए downstream केस का मतलब क्या होता है। downstream केस का मतलब है speed of boat downstream case में, यानी कि धारा की दिशा में जो बोट की चाल है वो होती है downstream केस। ये क्या है, स्पीड ऑफ बोट downstream, ये भी क्या है, तो स्पीड ऑफ बोट ही है। लेकिन स्पीड ऑफ बोट कहां पे है, इन downstream. Downstream डायरेक्शन में जो स्पीड ऑफ बोट है उसको हम डीएस से लिख, लिखते हैं, मतलब कि धारा की दिशा में, धारा की दिशा में, ठीक, जो नाव की चाल है, नाव की चाल है, इसको हम क्या कहेंगे, तो बोट की स्पीड कहेंगे यहां से, जो धारा की दिशा में, ठीक है। डीएस का मतलब समझ में आ गया। अब यूएस का मतलब क्या है, ये भी स्पीड ऑफ बोट ही है, ये भी क्या है, स्पीड ऑफ बोट है, लेकिन कहां का स्पीड ऑफ बोट है, ये upstream केस का स्पीड ऑफ बोट है, ठीक है, upstream केस का, मतलब कि धारा की विपरीत दिशा में। आप लोग क्या लिखेंगे, धारा की विपरीत दिशा में, ठीक है, विपरीत, विपरीत दिशा में, ठीक, धारा की विपरीत दिशा में जो नाव की चाल होती है, धारा की विपरीत दिशा में जो नाव की चाल होती है उसी को हम क्या कहते हैं, तो यूएस कहते हैं। तो देखिए चार अलग-अलग तरह के स्पीड है, ये मैंने आपको बता दिया। इसमें से आपको समझना है कि बोट के तो अकेले एक बोट के ही तीन स्पीड हो जाते हैं। पहला है ये एक्स वाला, दूसरा है ये डीएस और तीसरा है ये यूएस। तीनों के तीनों जो है ये बोट के स्पीड है। अब वाई जो है इसके ऊपर प्रश्न नहीं बन-, बनता कि नदी कितने देर में कहां पहुंचेगी। आपसे सवाल हमेशा यही पूछेगा कि बोट को upstream केस में जाने में कितना समय लगेगा, या बोट को upstream में अगर इतने समय के लिए चले तो कितने दूरी ये कवर करेगा। इस तरीके के प्रश्न आपसे पूछा जाता है, या डायरेक्टली आपसे upstream स्पीड भी पूछा जा सकता है, ठीक। तो एक्स जो है ये है बोट की स्पीड शांत जल में, डीएस जो है स्पीड ऑफ बोट downstream में, यूएस जो है स्पीड ऑफ बोट upstream में। अब ये y के ऊपर डिपेंड करता है कि ds क्या होगा और us क्या होगा, ठीक है। तो सारी चीजें मैंने ब-, मैं बताऊंगा आपको कि ds क्या है, us क्या है। इतना चीजों को आप पहले नोट डाउन कर लीजिए कि ये चारों स्पीड का मतलब क्या है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां से मैं आपको समझाऊंगा downstream का मतलब क्या होता है और upstream का मतलब क्या होता है। तो अपने नोटबुक को आप दो हिस्सों में बांट देंगे। एक हिस्से में हम डिस्कस करेंगे downstream, और downstream का मतलब अभी तक आप समझ चुके होंगे कि धारा की दिशा में, और एक केस हम डिस्कस करेंगे upstream, और upstream का मतलब आप लोग समझ चुके होंगे धारा की विपरीत दिशा में, ठीक। तो देखिए धारा की दिशा में और धारा की विपरीत दिशा में एक चीज जो समझना होगा आपको कि धारा की डायरेक्शन नहीं बहती, म-, मतलब कि बदलती नहीं है। यहां अगर ये right, left to right flow हो रही है तो लेफ्ट टू राइट ही फ्लो होगी, लेफ्ट टू राइट जो है धारा की स्पीड जो है वो चेंज नहीं हो सकती। मतलब धारा अगर एक डायरेक्शन में चलती है तो वो उसी डायरेक्शन में चलती है, मतलब ऊपर से नीचे अगर चल रही है तो ऊपर से नीचे चलेगी, धारा कभी नीचे से पहाड़ की ओर नहीं जा सकती। तो यहां पर लेफ्ट टू राइट जो है ये y की स्पीड है जो कि है स्पीड ऑफ स्ट्रीम, y है ये है स्पीड ऑफ स्ट्रीम। यहां तक बात समझ में आ गई। अब देखिए बोट जो है, बोट की स्पीड क्या होती है वो समझ लीजिए। अगर मैं यहां पर एक बोट बनाता हूं तो downstream केस में अभी आपको समझ में आ चुका है कि बोट भी इस डायरेक्शन में फ्लो होगी, इसका स्पीड हो जाएगा x। Downstream का मतलब क्या है, जिस डायरेक्शन में आपका नदी बह रहा है उसी डायरेक्शन में बोट भी बहेगा। लेकिन यहां upstream केस में क्या हो जाएगा कि बोट जो है इसकी डायरेक्शन उल्टी रहेगी, मतलब ये ऊपर की ओर चढ़ने की कोशिश करेगी, यानी कि ये धारा की विपरीत दिशा में। तो ये upstream होता है कि डायरेक्शन ऑफ बोट और स्ट्रीम जो है वो अलग होते हैं, ऊपर मतलब ऑपोजिट डायरेक्शन में होते हैं, ये सेम डायरेक्शन होता है। अब यहां से आप फॉर्मूला नोट करिए कि यहाँ पर ds जो होता है इसमें बोट की स्पीड बढ़ जाती है, x प्लस वाई हो जाता है, और यहाँ जब यूएस निकालने की बारी आएगी तो यूएस हो जाएगा भाई x माइनस वाई, क्योंकि देखिए बोट जब चलने की कोशिश करती है तो बोट अपने स्पीड से चलने की कोशिश करती है, लेकिन जब वो धारा की दिशा में है, फेवर ऑफ द करंट है, in the favour of the current या in the direction of the current, तो उसको धारा का फायदा मिलता है और बहुत तेजी से नीचे जाती है। तो आप खुद ही सोचिए जब आप ऊपर से नीचे की ओर बहोगे तो आपका स्पीड तो ज्यादा बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि धारा आपके फेवर में काम कर रही है तो बहुत तेजी से आप नीचे आओगे, तो इसलिए आपकी स्पीड जो है अब एक्स नहीं रह जाएगी, एक्स प्लस वाई होगी। वहीं इस केस में जब यहाँ से आप नीचे से ऊपर की ओर इस तरीके से चढ़ने की कोशिश करोगे, जब ऊपर चढ़ने की बारी आएगी तो आपको ये समझना होगा कि यहाँ से धारा जो है आपके विरुद्ध चल रही है और आपको बहुत ज्यादा एफर्ट लगाने की कोशिश करनी होगी। तो ज-, जो आप स्पीड से आप चलने की कोशिश करेंगे उतनी स्पीड आपकी रहेगी नहीं, क्योंकि धारा आपके अगेंस्ट है, आपकी स्पीड एक्स माइनस वाई हो जाएगी। क्लियर? तो ये चारों फॉर्मूला नोट कर लीजिए। डीएस जो होता है एक्स प्लस वाई होता है, यूएस जो होता है ये एक्स माइनस वाई होता है, दो फॉर्मूले और है। तो अब चारों फॉर्मूले क्या क्या है उसको आप नोट बना लीजिए। पहला फॉर्मूला मैंने आपको बताया डीएस बराबर एक्स प्लस वाई। दूसरा फॉर्मूला मैंने आपको बताया यूएस बराबर एक्स माइनस वाई, ठीक। अब यहाँ से यदि आपको पूछा जाए कि x का मान क्या है तो x का मान हो जाता है ds प्लस यूएस बटा दो। कैसे मैंने ये लिख दिया इसके बारे में बताइए आप लोग। देखिए अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूँ, पहले और दूसरे को जोड़ दूँ तो y y कट जाएगा, यहाँ पर राइट हैंड साइड में आएगा 2x और लेफ्ट हैंड साइड में आ जाएगा ds प्लस यूएस, यह बन जाएगा ds प्लस यूएस। मतलब x का वैल्यू है तो क्या है, ds प्लस यूएस बाई टू ही तो है। इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। चौथा फॉर्मूला, y का मान क्या हो जाएगा, y का मान हो जाएगा ds माइनस का यूएस और बटे में आ जाएगा दो। क्लियर? तो ये चारों फॉर्मूले को आप नोट डाउन करके रखिए कि ds और यूएस का फॉर्मूला, ठीक, और साथ में ds प्लस यूएस बटा दो जो दो जो होता है ये x होता है, ds माइनस यूएस बाय टू जो है y होता है। इन दोनों को याद करने का तरीका मैंने बता दिया। इन दोनों को याद करने का तरीका क्या है उसको भी समझ के रखिए इस केस के जरिए। देखिए अगर यहाँ पर x जो है और y जो है, x को बड़ा होना चाहिए। अरे भाई x जब बड़ा होगा तभी तो बोट आगे बढ़े, आगे बढ़ पाएगी। धारा की दिशा से ज्यादा स्पीड होना चाहिए बोट का। अगर धारा इतनी तेजी से बह रही है कि x से भी ज्यादा हो गया तो बोट आगे नहीं जा पाएगी, बोट बह जाएगी बाढ़ में। तो इसलिए आपको समझना है कि x को हमेशा y से ज्यादा होना चाहिए अगर बोट को आगे बढ़ना है तो। तो इस केस में इसलिए क्योंकि जब x बड़ा है तो आप क्या करेंगे, दोनों को जोड़ के आधा करेंगे क्योंकि x बड़ा है, और यहाँ पर क्योंकि y छोटा होता है इसलिए ds माइनस यूएस, मतलब इन दोनों को आधा, मतलब कि माइनस करके आधा करोगे तो y का वैल्यू आ जाएगा। क्लियर? कैसे हमें याद रखना है ds का मतलब यूएस का मतलब और इसका स्पीड का वैल्यू कैसे याद रखना है, ये सारी बातें समझ में आ गई। चलिए अब मैं आपको ले चलता हूं कुछ सवालों के जरिए, इसको समझते हैं।
तो देखिए ये सारी चीजें मैंने यहाँ पर आपको बता दिया था, downstream का मतलब क्या होता है, upstream का मतलब क्या होता है, ये सारी चीजों को आप नोट बना के रखिए। अब हम चलते हैं पहले सवाल की ओर। In 1 hour a boat goes 13 kilometre along the stream and 7 kilometre against the stream. What is the speed of boat in still water? स-, बहुत आसान आसान सवाल से मैं स्टार्ट करूँगा, क्योंकि इस तरीके के सवाल जो है हालाँकि बहुत आसान है, समझ में आ जाएगा आप लोगों को, लेकिन इस तरीके के सवाल के लिए भी आप रेडी रहिए, क्योंकि कभी-कभी बहुत ईजी सवाल भी पूछ लेता है। तो यहाँ पर और इससे आपका जो है आपका जो वैल्यू भी आपको समझ में आएगा किस तरीके से हमको इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है, कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा। धारा के अनुकूल जो है 13 किलोमीटर और धारा के प्र-, प्रतिकूल जो है 7 किलोमीटर चलता है। अनुकूल मतलब धारा के साथ, प्रतिकूल यानी धारा के विपरीत दिशा में। स्थिर जल में धाव, धा, मतलब धा, नाव की चाल क्या है आपको निकालनी। मतलब देखिए बोट की स्पीड स्टिल वाटर में जो है वो एक्स होता है। अब देखिए ये जो चारों स्पीड है एक्स, वाई, डी एस और यू एस, ये सारे क्या है, ये सारे हैं speed. Speed is equal to distance upon time. कौन सा स्पीड यूज करना है इसके लिए आपको इंफॉर्मेशन दिया जाता है डिस्टेंस और टाइम के तरीके से, यानी टाइम और डिस्टेंस के बारे में जब इंफॉर्मेशन देगा तो लैंग्वेज में आपको बता देगा कौन से डायरेक्शन में है। जैसे कि आप इस सवाल को देखिए, आपको बोला गया in 1 hour boat goes 13 kilometre along the stream. तो 13 किलोमीटर कहाँ जा रहा है, अलोंग द स्ट्रीम जा रहा है, मतलब कि अलोंग द स्ट्रीम यानी धारा की दिशा में, मतलब आप स्पीड आप कौन सा लगाओगे तो डीएस लगाओगे, क्योंकि downstream स्पीड होता है और speed is equal to distance upon time होता है। तो 13 किलोमीटर प्रति घंटे मतलब एक घंटे में इतना ही किलोमीटर पर आवर ये चल रहा है, ठीक, समझ में आ गया। अब upstream स्पीड कितना होगा, upstream हो जाएगा 7 किलोमीटर अगेंस्ट द स्ट्रीम एक घंटे में, तो यहाँ पर 7 डिवाइडेड बाय एक घंटा होगा क्योंकि एक घंटे में इतना चल रहा है, और स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो किलोमीटर पर आवर। अब आपको क्या निकालना है, आपको एक्स निकालना है। एक्स का वैल्यू क्या होता है, डीएस प्लस यूएस, मतलब 13 प्लस 7 बटे 2, यही होता है एक्स। इन दोनों को जोड़ के आधा कर देना, मतलब 20 बाय 2 करोगे तो 10 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड जो है ये धारा की, यानी शांत जल में बोट की स्पीड हो जाएगी 10। क्लियर है, यहाँ पर बात समझ में आ गई। चलिए अब कुछ इस प्रकार के क्वेश्चंस जो है आसान वाले, मतलब डायरेक्टली जो आपसे स्पीड पूछ ले उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, उसके बाद फिर कुछ और क्वेश्चंस भी देखेंगे। जैसे देखिए इस सवाल को सॉल्व करिए। A woman can row upstream at 16 kilometer per hour, downstream in 26 kilometer per hour. What is the stream speed? मतलब कि आपको y निकालना है, यहाँ पर क्या निकालना है आपको, y निकालना है। तो y क्या होता है भाई, ds minus us divided by 2 होता है। तो सीधा सीधा दिया हुआ है, अनुकूल जब चल रही है यानी धारा की दिशा में तो 26 और प्रतिकूल यानी धारा की विपरीत दिशा में 16 चल रही है। तो यहाँ पर आप बताइए कि इसका स्पीड जो है डायरेक्टली दिया हुआ है 26 का, इसका स्पीड जो दिया हुआ है डायरेक्टली दिया हुआ है 16 का, और बटे में 2 करना होता है क्योंकि आपको यहाँ पर स्पीड ऑफ स्ट्रीम निकालना है जो कि क्या है हमारे सबसे y है, ठीक। तो इन दोनों को माइनस करोगे 10 आएगा, 10 बटा 2 करने पर 5 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड आ रही है।
यहां तक समझ में आ गया? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। A man can grow upstream 8 kilometer and downstream 12 kilometer. If each of the cases he take 5 hours, then what is the speed of current? मतलब देखिए, धारा की प्रतिकूल दिशा में 8 किलोमीटर और 12 किलोमीटर धारा के अनुकूल दिशा में जाता है, प्रत्येक स्थिति में उसे 5 घंटे लगते हैं। तो आपको बताना है यहां पर धारा की चाल क्या है। तो आप बताइए downstream स्पीड निकाल सकते हैं क्या हम लोग? क्योंकि स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो downstream में 12 किलोमीटर चलता है 5 घंटे में, और upstream स्पीड निकाल सकते हैं क्या? निकाल सकते हैं, क्योंकि ये 8 किलोमीटर चलता है 5 घंटे में, ठीक। और आपको निकालने बोला गया y, और y होता है स्पीड ऑफ करंट, जो कि है ds minus us divided by 2। मतलब इन दोनों को माइनस करोगे तो 12 बाय 5 माइनस 8 बाय 5, मतलब 12 बाय 12 माइनस 8 बाय 5 होगा, और बटे में ये 2 भी है ना, बटे में 2 भी है, तो यहां से 2 से डिवाइड होगा, मतलब 4 डिवाइडेड बाय 5 इंटू 2, तो 2 से काटोगे तो यहां पर 2 आ रहा है, 2 बटा 5 जो है ये धारा की स्पीड हो जाएगी, point four five, point four kilometre per hour होना चाहिए इसका सही उत्तर, ठीक है। आशा करता हूं ये भी आपको समझ में आया होगा। चलिए इस सवाल को बताइए क्या आएगा। A man can row 1 kilometre downstream in 10 minutes and upstream in 30 minutes, what is the velocity of the current. एक व्यक्ति 1 किलोमीटर की दूरी धारा की दिशा में 10 मिनट में तय करता है और 30 मिनट में, अ, धारा के विरुद्ध तय करता है, तो आपको स्पीड निकालना है किलोमीटर पर आवर में। तो देखिए जो चीजें मैंने आपको बता के रखा हुआ है किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना, वो सारी चीजें यहां पर एप्लीकेबल है, क्योंकि ये भी टाइम स्पीड डिस्टेंस का ही पार्ट है। तो आपको थोड़ा सा यहां पर बस नोट करना है कि यहां पर ये 1 किलोमीटर में है और ये मिनट्स में है, ये भी मिनट्स में, लेकिन टाइम यहां पर स्पीड जो दिया हुआ है वो किलोमीटर पर आवर में दिया हुआ है। तो देखिए यहां से यदि आपको downstream स्पीड चाहिए तो स्पीड होता है distance divided by time. Distance कितना चला भाई, तो 1 किलोमीटर चला, टाइम कितना लगा तो 10 मिनट लगा। लेकिन जब हमें यहां पर किलोमीटर पर आवर में निकालना है तो डिस्टेंस को किलोमीटर में डाला उतना ठीक था, लेकिन टाइम को आप मिनट में नहीं डाल सकते क्योंकि आपको आवर में निकालना है। तो 1 मिनट में कितने घंटे होते हैं? 1 मिनट में 1/60 घंटे होते हैं। इसके बारे में मैंने आपको पहले वीडियो में बताया, मतलब 1/60 करोगे यहां पर तो एक्चुअली जो 60 है वो ऊपर निकल के चला जाएगा, यहां से जो 60 है वो ऊपर निकल के चले जाएगा 60, 0 0 कट गया, मतलब 6 किलोमीटर पर आवर आ गया, ठीक। और upstream स्पीड के बारे में क्या दिया हुआ है कि यही 1 किलोमीटर ये 30 मिनट में कवर करता है, तो 30 मिनट का मतलब 30/60 घंटे, मतलब इसका स्पीड हो जाएगा 2 किलोमीटर पर आवर। मतलब डाउन स्पीड स्पीड निकल गया, upstream स्पीड निकल गया। अब जो निकालना है वो आप निकाल सकते हैं। वेलोसिटी ऑफ करंट निकालना था तो वाई, वाई निकालने को कहा गया आपको, तो वाई क्या होता है भाई, इन दोनों को माइनस करना पड़ता है, 6 माइनस 2 डिवाइडेड बाय 2, दो मतलब कि 4 डिवाइडेड बाय 2 करोगे तो 2 किलोमीटर पर आवर की स्पीड आ जाएगी, ठीक। यहां तक समझ में आ गया। तो इस सवाल का सही उत्तर कौन सा है, ऑप्शन नंबर 2 जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक।
I hope ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखिए एक सवाल और लेता हूं इस तरीके का। It takes a man 6 hours to row a boat twelve twenty four kilometre upstream and covers a distance of 36 kilometers downstream in 6 hours. What is the speed of man in still water? तो सिंपल सी बात है, 6 घंटे में upstream चलता है 24 किलोमीटर, तो distance divided by time speed होता है, तो ये हो जाएगा 4 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, downstream स्पीड की यदि मैं बात करूं तो downstream है 36 किलोमीटर डिवाइडेड बाय 6, मतलब कि हो जाएगा 6 किलोमीटर पर आवर। अब क्या निकालना है आपको उसके ऊपर ध्यान दीजिए। शांत जल में आदमी की गति, मतलब कि आपको x निकालने को कहा गया, तो x कैसे निकलता है? x निकलता है भाई दोनों को जोड़ के आधा करने से। तो आप इस 4 को और 6 को देखिए, इन दोनों को जोड़ने पर कितना आ जाएगा? 10 आ जाएगा। इन दोनों को जोड़ेंगे 4 प्लस 6 तो 10 आ जाएगा। 10 डिवाइडेड बाय 2 करिए, 5 हो गया, 5 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, तो डी सवाल का सही उत्तर है। तो I hope ये सिंपल वाले जो क्वेश्चन है आपसे आसानी से बन जाएगा कि आपको downstream स्पीड कैसे निकालना है, upstream स्पीड कैसे निकालना है, ठीक है, या फिर एक्स कैसे निकालना है, वाई कैसे निकालना है, ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होगी यहां तक जितने सवाल मैंने आपको करवाए हैं। तो यहां से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि यहां अभी तक के कि downstream क्या होता है, upstream क्या होता है, ठीक है, speed of boat in still water क्या है, स्पीड ऑफ स्ट्रीम क्या है, ये सारी चीजें अभी तक आपको समझ में आने लगा होगा। चलिए अब मैं बढ़ता हूं आगे। यहां पे दिया हुआ है a person can swim in water at a speed of 13 kilometer per hour in still water. If the speed of stream is 4 kilometer per hour, what is the time taken by the person to go 68 kilometer downstream? देखिए, एक व्यक्ति को शांत जल में 13 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से पानी में तैर सकता है। यदि धारा की गति जो है वो 4 किलोमीटर प्रति घंटे की, तो व्यक्ति जो है धारा के अनुकूल दिशा में 68 किलोमीटर यानी कि 68 किलोमीटर जाने में कितना समय लेगा? तो मैंने आपको बताया भाई कि स्पीड तो 4 तरीके के होते हैं, लेकिन स्पीड में कौन सा यूज करना है उसका इंफॉर्मेशन आपको दिया जाता है डिस्टेंस से या टाइम से। तो देखिए यहां आपको निकालना क्या है, तो व्यक्ति को धारा के अनुकूल 68 किलोमीटर, धारा के अनुकूल जाने का मतलब धारा की दिशा में जाना, तो यहां downstream स्पीड लगेगा। बात समझ में आ रही है? यहां पे आपको निकालना है what is the time taken by the person to go 68 kilometre downstream. जब ये downstream कह रहा है तो यहां पर आपको एकमात्र स्पीड जो लगा सकते हो आप वो डीएस लगा सकते हो। अब इंफॉर्मेशन क्या दिया हुआ है सवाल में वो देखिए, आपको दिया हुआ है कि स्विम, ये जो व्यक्ति है तैरता है इतने किलोमीटर से, कहां पर, तो शांत वाटर में, मतलब एक्स का वैल्यू आपको दिया हुआ है कि नहीं, 13 किलोमीटर पर आवर से, और आपको दिया हुआ है कि स्ट्रीम की स्पीड है 4, मतलब वाई का वैल्यू भी आपको दिया हुआ है 4 किलोमीटर पर आवर। क्या आप इन दोनों इंफॉर्मेशन से downstream स्पीड निकाल सकते हैं, जिसका वैल्यू क्या होता है, एक्स प्लस वाई होता है, ये हमने देखा हुआ है। अगर downstream speed x plus y होता है तो आप इन दोनों को जोड़ेंगे 13 और 4 को, तो यहां 17 आ जाएगा। तो 17 किलोमीटर पर आवर की जो स्पीड है ये है भाई downstream में इस व्यक्ति की स्पीड, मतलब धारा की दिशा में नीचे की ओर ये बह रहा है तो 17 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से अब बहेगा। आपको निकालना क्या है सवाल में, आपको निकालना है भाई टाइम कितना लगता है। तो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है भाई, टाइम का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड।
दूरी बटा चाल। तो टाइम जो downstream में लगेगा वो आपको 68 किलोमीटर कवर करना है, लेकिन स्पीड आप केवल और केवल यही स्पीड लगा सकते हैं क्योंकि आप जा रहे हैं downstream स्पीड में। तो 17 से इसको बांटोगे तो 17 से 4 बार कटेगा, 4 घंटे लगेंगे। क्लियर है? तो देखिए कौन सा स्पीड लगाना है बस ये आइडेंटिफाई आपको करना है। टाइम का मतलब डिस्टेंस बटा स्पीड होता है, ये चेंज नहीं होगा, ये सारी चीजें हम पहले पढ़ चुके हैं पार्ट वन पार्ट टू। तो यहाँ भी time equal to distance by speed ही होगा, लेकिन डिस्टेंस जब 68 किलोमीटर बोला गया, ये 68 किलोमीटर धारा की दिशा में है, in the direction of the stream है, यानी downstream है, अनुकूल दिशा में है, यानी कि धारा की दिशा में चल रहा है, वहाँ पे आपको downstream स्पीड लगाना होगा। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है, 68 डिवाइड बाय 17 जो कि है 4 घंटे। क्लियर, यहाँ तक बात समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल दिया हुआ है, a boatman goes 1 kilometre against the current of stream in 1 hour and goes 1 kilometre along the current in 20 minutes. How long it will take for him to cover 8 kilometre in still water? तो 1 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से विपरीत दिशा में चलता है, 1 किलोमीटर में जाता है, मतलब देखिए यहाँ थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, 1 किलोमीटर जाता है, ठीक है, विपरीत दिशा में 1 घंटे में जाता है, और साथ में धारा के अनुप्रवाह में, मतलब कि यहाँ पर अब धारा की दिशा में जा रहा है तो 1 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से जा रहा है 20 मिनट में। देखिए यहाँ पर फिर से थोड़ा सा गलती हो गई, ये 1 किलोमीटर होगा, ठीक है, 1 किलोमीटर जाता है 20 मिनट में। आपको बताना है वह शांत जल में 8 किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा। तो देखिए यहाँ से 1 किलोमीटर जब जा रहा है 1 घंटे में धारा के अगेंस्ट, तो यहाँ पर आपका upstream स्पीड लगेगा, तो ये हो जाएगा 1 किलोमीटर पर आवर। बात समझ में आई कि नहीं? क्योंकि स्पीड होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम, तो 1 घंटे में 1 किलोमीटर मतलब 1 kilometre per hour. Downstream speed की यदि मैं बात करूँ तो downstream स्पीड होता है भाई, यहाँ पर 1 किलोमीटर चला 20 मिनट में, तो एक बाय बीस तो नहीं लिख सकते क्योंकि 20 तो मिनट में है और डिस्टेंस किलोमीटर में, तो 20 को आवर में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइडेड बाय 60 करना पड़ेगा, तो ये 60 ऊपर चला जाएगा। मतलब ये कितना हो जाएगा भाई, तो 3 किलोमीटर पर आवर हो जाएगा, 3 किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। upstream downstream दोनों आ गया, upstream downstream दोनों आ गया। अब आपको निकालना है how long will it take for the boat to cover distance in still water. जब आप शांत जल की बात कर रहे हैं तो अब आपको केवल एक ही स्पीड लगाना है जो कि है एक्स, मतलब कि शांत जल में जो बोट की स्पीड होती है। एक्स निकालना क्या है, अभी तक तो सीख ही लिए हम लोग, तीन प्लस एक करोगे चार बटा दो, मतलब 2 किलोमीटर पर आवर की स्पीड हो गई इसकी शांत जल में। ठीक, ये समझ में आ गया एक्स कैसे निकलता है, दोनों को जोड़ के आधा करने से। अब टाइम होता है भाई डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड। जब आपको 8 किलोमीटर चलना है तो आप 8 किलोमीटर शांत जल में चल रहे हैं और शांत जल में बोट की चाल है 2 किलोमीटर प्रति घंटे की, मतलब यहाँ पर इसे 4 घंटे का समय लगेगा। ठीक है, तो जो टाइम पूछ रहा है, जो डिस्टेंस पूछ रहा है, जिस, जिस डायरेक्शन में पूछ रहा है, यानी कि आपसे शांत जल में पूछा तो आप स्पीड एक्स लगाओगे, downstream डायरेक्शन में पूछा तो डीएस लगाओगे जैसे पिछले सवाल में था, upstream डायरेक्शन में पूछेगा तो यूएस लगाओगे। तो जो आपको यहाँ पर टाइम डिस्टेंस के ऊपर इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, downstream का, upstream का और एक्स का, उसके हिसाब से आपको स्पीड लगाना है। डिपेंडिंग अपॉन एक्स है तो एक्स, डीएस है जैसे पिछले सवाल में डीएस, यूएस अगर आएगा तो यूएस लगाएँगे। ठीक है, यहां पर देखिए अब फिर से एक सवाल दिया हुआ है, 10 किलोमीटर एक घंटे में जाता है downstream में और 14 किलोमीटर 2 घंटे में जाता है upstream में, तो इसको कितना टाइम लगेगा 17 किलोमीटर शांत जल में कवर करने के लिए। तो सिंपल सी लैंग्वेज में आपको यहां पर downstream दिया हुआ है। downstream कितना है भाई, 10 किलोमीटर एक घंटे में चलता है तो 10 किलोमीटर पर आवर होगा। upstream कितना होगा, 14 किलोमीटर चलता है 2 घंटे में तो 14 डिवाइडेड बाय 2 होगा, जो कि हो गया 7 किलोमीटर प्रति घंटे का। अब आपसे बोल रहा है शांत जल में 17 किलोमीटर जाने में कितना टाइम लगेगा, तो x का वैल्यू हो गया ds plus us by two, ये सब आप जानते हैं, मतलब इन दोनों को जोड़ोगे तो 10 प्लस 7 हो गया 17 बटा दो, ये हो गया x का वैल्यू किलोमीटर पर आवर। क्यों हम x निकाल रहे हैं, क्योंकि भाई यहां पर 17 किलोमीटर जाने में, वो भी शांत जल में पूछ रहा है, तो शांत जल में बोट की चाल 17 बटा दो होती है, ठीक। अब टाइम होता है भाई, टाइम होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, तो डिस्टेंस कितना है आपको कवर करना है 17 किलोमीटर, और आपने यहां पर कितना लिया हुआ है स्पीड 17 बटा दो, तो यहां पर 17 बटा दो से डिवाइड करोगे तो 17 नीचे 2 ऊपर चला जाएगा, स्पीड है ना 17 बाई टू स्पीड है, नीचे 17 बाई टू लिखोगे तो 2 ऊपर चला जाएगा, मतलब 2 घंटे में ये पूरा का पूरा कवर हो जाएगा। 2 घंटा जो है सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। तो ये सवाल जो है आपके प्रीवियस ईयर से मैंने उठाया हुआ है और इसी के पैटर्न के सवाल मैंने आपको यहां पर पहले भी कराया, ये जो है एग्जैक्ट आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। If a boat goes upstream 24 kilometer and comes back the same distance 40 kilometer, then what is the average speed in the total journey? यदि कोई नाव जो है एक दिशा में चलती है तो 24 किलोमीटर प्रति घंटे की चलती है और उतने ही दूरी चौ-, 40 किलोमीटर की घ-, की गति से वापस आती है, तो कुल यात्रा की गति क्या है, औसत गति क्या है, आपको बतानी है। देखिए एक चीज मैं आपको यहां पर बताना चाहता हूं। सबसे पहली बात ये है, पॉइंट अगर ए है, यहां से बोट चलना चालू करी, बी तक गई, और जब जा रही थी तो इसका स्पीड था 24 किलोमीटर पर आवर की, जब वापस आ रही थी तो इसका स्पीड कितना हो गया 40 किलोमीटर पर आवर। यहां पर हालांकि इसकी कोई आवश्यकता नहीं है कि downstream कैसे upstream कैसे, कोई आवश्यकता नहीं है। डायरेक्टली क्या है, ये एवरेज स्पीड के ऊपर आधारित प्रश्न है जिसमें कि आपका डिस्टेंस कांस्टेंट होता है। जाते वक्त भी डिस्टेंस डी है, आते वक्त भी डिस्टेंस डी है। तो आपको पता है कि अगर ये स्पीड एस वन है और ये स्पीड एस टू है तो डायरेक्टली स्पीड एवरेज का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं। स्पीड एवरेज क्या होता है, ये होता है two S one S two divided by S one plus S two. ये सब बातें मैंने आपको पहले वीडियो में कवर किया हुआ है, टाइम स्पीड डिस्टेंस। तो टू इंटू इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेना, टू गुणे चौबीस गुणे चालीस और डिवाइडेड बाय कितना, तो चौबीस प्लस चालीस जोड़ दो, सिक्सटी फोर आ जाएगा, ठीक। यदि मैं इसे आठ से काटूं तो ये पा-, पांच बार कटेगा, इसे आठ से काटूं तो तीन बार कटेगा, दो गुणे पांच दस हो गया, दस गुणे तीन तीस किलोमीटर पर आवर, ये इसका एवरेज स्पीड हो जाएगा। तो इसमें कोई आवश्यकता नहीं है कि यहां पर आप फाइंड करें कि upstream है कि downstream है।
लेकिन कुछ बातें आप चाहें तो यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं, क्योंकि आगे हमें इस तरीके के सवाल में चौकन्ना भी रहना है जब हमें कुछ और इंफॉर्मेशन पूछे। देखिए, जब भी कोई बोट जाती है और वापस आती है, तो अगर एक केस upstream का बनता है तो दूसरा केस downstream का बनता है, क्योंकि यहाँ पर ये ज्यादा है ना, तो downstream ये होना चाहिए। मतलब धारा की दिशा जो है वो इस डायरेक्शन में होगी, राइट टू लेफ्ट, इसलिए आप देख रहे हैं जब ये जा रहा है उसकी स्पीड कम है और जब वापस आ रहा है तो स्पीड बढ़ जाएगी। तो यहाँ लेकिन हालाँकि कोई आवश्यकता नहीं है कि आप देखें downstream स्पीड है कि upstream केस है, डायरेक्टली बताया गया ना कि जाता है तो इतनी स्पीड से जाता है और जितना दूरी गया वहाँ से वापस आया तो वापस आने में डिस्टेंस सेम होगा। और इक्वल इक्वल डिस्टेंसेस पे जब अलग अलग स्पीड चलता है तो harmonic mean is the average. तो ये चीज मैंने आपको पहले वीडियो में बताया और डायरेक्टली आप यहाँ से एवरेज स्पीड का फॉर्मूला यूज करके हुए डायरेक्टली निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब A boat takes 9 hours to travel a distance upstream and takes 3 hours to travel the same distance downstream. If the speed of boat in still water is 4 kilometer per hour, what is the velocity of the stream? देखिए, नाव जो है निश्चित दूरी धारा की विपरीत जाने में 9 घंटे लगाता है और उसी धारा की दिशा में जाने में इसको 3 घंटे लगते हैं। शांत जल में नाव की चाल जो है वो 4 किलोमीटर प्रति घंटे की है। तो आपको बताना है कि धारा की गति क्या है, ये आपको बताना है। देखिए, इस सवाल को सॉल्व करने के लिए मैं यहाँ पर आपको पहले बेसिक से बता देता हूँ, उसके बाद फिर फटाफट कैसे कैलकुलेट करना है विद इन सेकेंड्स वो मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहली बात बोला गया है कि 9 घंटे, 9 घंटे में धारा की विपरीत दिशा में चलता है और 3 घंटे में यहाँ पर धारा की दिशा में सेम डायरेक्शन चलता है। मतलब देखिए, डिस्टेंस बराबर क्या होता है तो स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम होता है। ये सब तो हम जानते हैं कि दूरी बराबर होती है भाई कि कितनी गति है गुणे कितने देर ये चल रही है। अब साथ में बताया गया कि upstream जाने में इसको इतना टाइम लगता है, मतलब upstream स्पीड के साथ इसे 9 घंटे लगते हैं और downstream स्पीड के साथ इसे 3 घंटे लगते हैं। ये हमने बताया हुआ है पहले से कि downstream स्पीड है, अगर upstream स्पीड है तो उसके साथ ये वाला टाइम लगाना पड़ेगा क्योंकि upstream वाला है, downstream है तो downstream के साथ ये वाला मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब इन दोनों का प्रोडक्ट आपको दिया हुआ है, ठीक। मतलब समझिए, अब मैं इसको यहाँ से सॉल्व करने की कोशिश यदि करूँ तो आप जानते हैं स्टिल वाटर में जो स्पीड है वो है 4। upstream का मतलब क्या होता है? upstream का मतलब होता है एक्स माइनस वाई। आपको ये जो है स्टिल वाटर में speed of boat in still water दिया हुआ है जो कि है एक्स, तो ये होता है 4 माइनस का वाई, और downstream स्पीड में जो स्पीड होती है ये होती है 4 प्लस का वाई, और इसी से आपको वाई निकालना है, धारा की गति निकालनी है। तो आप यहाँ पर सब्स्टिट्यूट कर दीजिए चीजों को। इस यूएस की जगह पे क्या लिख सकते हैं, तो आपका जवाब होगा 4 माइनस वाई लिख सकते हैं, और जो डीएस है इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं, तो आपका जवाब होगा यहाँ पे हम लिख सकते हैं 4 प्लस वाई, ठीक। इसको सॉल्व करने जाओगे तो 3 से कटेगा ये 3 बार, मतलब कि 3 इंटू मतलब इसको 3 से अगर ब्रैकेट खोल दिया जाए तो यहाँ पर आ जाएगा 12 माइनस तीन वाई, बराबर आ जाएगा चार प्लस वाई, मतलब कि y को यदि एक तरफ ले जाए तो तीन प्लस चार एक होगा तो चार वाई हो जाएगा, और बारह माइनस चार होगा तो ये आठ हो जाएगा, ठीक है। मतलब y का वैल्यू क्या है, तो y का वैल्यू है टू किलोमीटर पर, y का वैल्यू क्या है तो है टू किलोमीटर पर आवर होगा, ठीक। तो बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। आशा करता हूं ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कैसे हमें यहां पर इसको सॉल्व करना है। अब देखिए यहां से अगर हम इसको थोड़ा और शॉर्ट तरीके से थोड़ा और जल्दी करना चाहते हैं तो मैं आपको कुछ चीजें मतलब समझा देता हूं जो, जो कि हमने पहले पढ़ा हुआ है कंपोनेंडो डिविडेंडो में, ठीक है, उसका हम यूज करेंगे यहां पर। देखिए हमने जो फॉर्मूले देखे हैं वो ये दोनों फॉर्मूले देखे थे, हमने ये दोनों फॉर्मूले देखे थे, ठीक। डीएस बटा यूएस जो है, अगर मैं इन दोनों को डिवाइड करूं तो यहां पर आ जाएगा x plus y divided by x minus y, यही आएगा। अब देखिए कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो में मैंने आपको बता के रखा है कि जब आप कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाते हैं इस तरीके के एक्सप्रेशन में तो वैल्यू क्या आता है, यहां पर आ जाता है ds plus us divided by ds minus us, ठीक है। तो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो मैं यहां रिपीट नहीं करूंगा क्योंकि ये सारी चीजें मैंने रेशियो प्रोपोर्शन में आपको पढ़ाया हुआ है। जब भी इस तरीके के एक्सप्रेशन में आप कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे तो प्लस एक माइनस एक होता है, मतलब डीएस और यूएस जुड़ गया तो यहां पे भी डीएस माइनस यूएस हो जाएगा। अब इस तरीके के एक्सप्रेशन में जब हम कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाते हैं तो ऊपर क्या आएगा, x plus y plus x minus y आएगा, जिसमें वाई वाई कट जाएगा तो ऊपर आ जाता है टू एक्स, और नीचे x plus y minus x minus y आता है जिसमें एक्स एक्स कट जाता है, y minus minus y y plus y हो जाता है तो टू वाई आ जाता है। मतलब कुल मिला के इस पे कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाने पर ये एक्सप्रेशन मिलता है। मतलब आप इस चीज को अब अच्छे से समझिए कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। देखिए जब भी हमें, जब भी हमें सवाल में डीएस अनुपात यूएस दिया हुआ है, डीएस अनुपात यूएस कुछ वैल्यू दिया हुआ है, जैसे कि हमको दिया हुआ है कि ए अनुपात बी, ठीक, ए अनुपात बी दिया हुआ है। यदि आपको यहां से एक्स अनुपात वाई निकालना है तो क्या करेंगे, a plus b, a plus b अनुपात ए माइनस बी कर देंगे। बात समझ में आ रही है? क्योंकि देखिए भाई यहां पर हो क्या रहा है, आपको डीएस और यूएस का अनुपात दिया हुआ कि नहीं दिया, डीएस यूएस का अनुपात यदि मैं कह रहा हूं कि ए अनुपात बी है तो एक्स और वाई का अनुपात क्या हो जाएगा, ए प्लस बी अनुपात ए माइनस बी हो जाएगा। वहीं अगर हमें किसी सवाल में एक्स और वाई का अनुपात दिया हुआ है, सपोज करिए कि मेरे को एक्स और वाई का अनुपात दिया हुआ है, एक्स अनुपात वाई जो है इसका अनुपात यदि दिया हुआ है ए अनुपात बी, और अगर सवाल में आपको डीएस अनुपात यूएस निकालना है तो आप क्या करेंगे, डायरेक्टली ए प्लस बी अनुपात ए माइनस बी कर लेंगे, तो यहां से आपका एक्स और वाई का अनुपात निकल के आ जाएगा। क्या यहां तक आपको मेरी बातें समझ में आ गई? अगर शांत जल और यहां पर शांत जल में बोट की चाल और धार, धारा की चाल का अनुपात दिया है तो डीएस यूएस को इस तरीके से निकालेंगे ए प्लस बी और ए माइनस बी के हिसाब से। और यदि आपको सवाल में डीएस और यूएस का अनुपात दिया हुआ है ए अनुपात बी, तो आप एक्स और वाई को कैसे निकालेंगे, ए प्लस बी और ए माइनस बी के हिसाब से निकालेंगे। तो देखिए इसी के तहत ये वाले सवाल को यदि आप देखें तो आपको यहां पर दिया हुआ है कि टाइम जो बोट को लगता है, ठीक, टाइम जो बोट को लगता है downstream में, यानी टाइम upstream में सॉरी जो लगता है और टाइम downstream में जो लगता है, इसका अनुपात आपको दिया हुआ है नौ घंटे और तीन घंटे, यानी कि तीन अनुपात एक लगता है। अब हम ये बात जानते हैं कि भाई जब डिस्टेंस कांस्टेंट होता है ये सारी चीजें हमने आपको पहले बताया। डिस्टेंस कांस्टेंट होता है तो speed inversely proportional to time होता है। मतलब कि upstream स्पीड और downstream स्पीड की यदि मैं बात करूं तो इसका रिवर्स रेशियो हो जाएगा, यानी एक अनुपात तीन होगा। यहां से यदि आपसे कोई x अनुपात y पूछे तो क्या करना है, ds वाले वैल्यू में एक जोड़ देना, तो तीन प्लस एक करोगे तो चार आ जाएगा, और y वाले के लिए इसमें से एक माइनस कर देना तो दो आएगा। मतलब दो अनुपात एक आ रहा है कि नहीं आ रहा है, दो अनुपात एक आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब आपको सवाल में दिया हुआ है डायरेक्टली, सवाल में क्या दिया हुआ है, सवाल में दिया हुआ है कि भाई x का मान जो है, इस x का मान जो है वो चार है, मतलब ये जो दो है, दो का मान आपको दिया हुआ है चार किलोमीटर पर आवर। अगर दो का मान चार है जो कि दुगना हो रहा है, तो इस एक का मान भी क्या होगा, मल्टीप्लाइड बाय टू कर लीजिए तो टू किलोमीटर पर आवर आएगा, और यही हमारे धारा की चाल हो जाएगी जो कि है y। ठीक, क्लियर है, बात समझ में आ गई? तो उत्तर इसका टू किलोमीटर पर आवर आएगा। ये थोड़ा और तेज तरीका है, डायरेक्टली आप रेशियो से इसको सॉल्व कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? देखिए कॉन्सेप्ट भी सीखना जरूरी है, क्योंकि बिना कॉन्सेप्ट के आप ये सारी शॉर्ट ट्रिक नहीं समझ सकते। और यहां पर जब हम शॉर्ट ट्रिक लगा रहे हैं तो हम यहां पर किसका कॉन्सेप्ट यूज कर रहे हैं, हम सीख रहे हैं जो मैंने आपको रेशियो प्रोपोर्शन में चीजें सिखा के रखी है, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो, उसके तहत हम यहां पर इस चीजों को समझ रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। On a river Q is the mid point between P and R on the same bank of the river. A boat can go from P to Q and back in 12 hours and P to R in 16 hours 40 minutes. How long will it take for going from R to P? तो देखिए यहां से दिया हुआ है Q जो है, Q जो है ये मिड पॉइंट है किसका, तो P और R का। तो P अगर पॉइंट यहां पर है और R यहां पर है तो Q बीच में एक पॉइंट है, मिड पॉइंट है Q इसका। अब यहां से यहां तक जो डिस्टेंस D होगा और यहां से यहां तक जो डिस्टेंस D होगा, ये दोनों सेम होने चाहिए, क्योंकि अगर ये मिड पॉइंट है। अब देखिए सवाल में दिया क्या हुआ है, सवाल में दिया है कि P से Q जाने में और Q से P आने में जो टोटल टाइम लग रहा है वो टाइम है भाई बारह घंटे का। मतलब P से Q गया और Q से वापस इधर आया, मतलब टाइम जो है P to Q plus time जो है वो Q to P है। इन दोनों को जोड़ने पर जो टाइम लग रहा है वो कितना लग रहा है, बारह घंटे लग रहे हैं, ट्वेल्व आवर्स। ठीक है, तो इतना समझ लीजिए। अब यहां सेकेंड चीज जो आपको दिया हुआ है, दूसरा टाइम जो दिया हुआ है कि P से R जाने में, P से R मतलब यहां से यहां तक जाने में जो टाइम है वो आपको दिया हुआ है। टाइम जो P से R जाने में लग रहा है वो कितना है, तो सोलह घंटे और चालीस मिनट, सोलह घंटे चालीस मिनट, ठीक, sixteen hours and forty minutes. ठीक, यहां तक समझ में आ गई बातें। अब सवाल को समझिए कि यहां से आपसे पूछ रहा है कि बताइए भाई कि R से P जाने में जो टाइम लगेगा वो कितना लगेगा। अब इसको समझिए, देखिए जितना डिस्टेंस P से Q है उतना डिस्टेंस Q से R है कि नहीं है। अगर P से Q जितना डिस्टेंस है उतना ही डिस्टेंस Q से R है, मतलब यहां से आपको यह भी तो समझना चाहिए कि अगर डिस्टेंस जितना यहां है उतना यहां है, तो ये P से Q में जितना टाइम लगेगा इसको जाने के लिए, Q से R में उतना टाइम लगेगा। क्योंकि अगर एक साइड downstream होता है तो उस डायरेक्शन में स्पीड कांस्टेंट होती है, और जब स्पीड कांस्टेंट होता है तो distance directly proportional to time भी हो जाता है। मतलब अगर ये डिस्टेंस बराबर बराबर में बट रहा है तो यहां पर आपका जो है टाइम भी बराबर बराबर रेशियो में बटेगा। कहने का मतलब ये कि अगर यहां पे इतना स्पीड है आपका पी से आर जाने में, पी से आर जाने में इतना स्पीड लग रहा है, मतलब टाइम लग रहा है, पी से आर जाने में अगर इतना टाइम लग रहा है, मतलब आपको समझना होगा कि यहां से यहां पी से क्यू जाने में 8 घंटे और 20 मिनट लगे होंगे, और यहां क्यू से आर जाने में भी 8 घंटे और 20 मिनट लगे होंगे। यहां तक आपको बात समझ में आ गई, दोनों जगह 8 घंटे 20 मिनट लगेंगे, ठीक। ऐसा इसलिए हो रहा है कि भाई यहां से यहां तक जाने में, यहां से यहां तक जाने में आपको जो समय लग रहा है वो है 16 घंटे और 40 मिनट। तो अगर एक बराबर बराबर दूरी है तो 8 घंटे 20 मिनट यहां भी लगेंगे, 8 घंटे 20 मिनट यहां भी। अब आपके पास ये दिया हुआ है टाइम पी से क्यू और टाइम क्यू से पी। तो अगर टाइम पी से क्यू, पी से क्यू जाने का समय जो है वो 8 घंटे 20 मिनट है, ये इतना है ना, 8 घंटे 20 मिनट, तो क्या आप यहां से टाइम क्यू से पी जाने का नहीं निकाल सकते? मतलब यहां से यहां जाने का टाइम नहीं निकाल सकते, क्योंकि इन दोनों को जोड़ने पर पी से क्यू जाने पर जितना टाइम लगा और क्यू से पी जाने पर जितना टाइम लगा, ये 12 घंटे लग रहे हैं। मतलब यहां पर 3 घंटे और 40 मिनट जो है इतना समय लगेगा कि नहीं? अरे भाई मैं यहां पर माइनस कर रहा हूं कि जाने में यहां से और यहां से वापस आने में 12 घंटे लगे, अगर जाने का 8 घंटे 20 मिनट ले गया तो वापस आने में 3 घंटे 40 मिनट ही तो लगेंगे। और ये 3 घंटे 40 मिनट आपको अगर क्यू से पी जाने में लग रहा है तो पी से आर जाने में इसका दोगुना समय लगेगा, मतलब इसका डबल समय, क्योंकि ये आधा डिस्टेंस है, ये पूरा डिस्टेंस है। इसका जस्ट डबल कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, इसका डबल करने पर 6 घंटा और 80 मिनट आ रहा है। अब 80 मिनट को घंटे में कन्वर्ट करने के लिए 60 मिनट तो 1 घंटा होता है, तो इसमें से 60 माइनस कर लोगे तो 20 आएगा, और क्योंकि 60 मिनट है तो उसमें 1 घंटा और जुड़ जाएगा तो 7 घंटे लगेंगे, मतलब 7 घंटे और 20 मिनट का मतलब 1/3 होता है ऑफ एन आवर, तो ये जो डी ऑप्शन है ये करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा और आपको पसंद आया होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, देखने में लगता है कि बहुत कैलकुलेटिव है, बट आप क्लियरली देख सकते हैं कि जाने और आने में 12 घंटे लगे, यहां से यहां 16 घंटा 40 मिनट लगा, तो यहां से ये वाला जो डिस्टेंस है, ये वाला डिस्टेंस जो है केवल ये वाला डिस्टेंस 8 घंटे 20 मिनट होगा। तो अगर ये 8 घंटे 20 मिनट है तो जाने का 8 घंटे 20 मिनट, तो वापस आने का टोटल यहां से अगर 12 घंटे लग रहा है तो वो 3 घंटे 40 मिनट लगेगा। और अगर यहां से यहां 3 घंटे 40 मिनट है तो ओवरऑल 6 घंटे 80 मिनट लगने चाहिए, लेकिन 80 मिनट को मैंने आवर में कन्वर्ट किया तो 7 घंटे 20 मिनट आ रहा है, जिसका वैल्यू सेवन वन बाय थ्री हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। दो बोट है, ए से बी स्टार्ट करते हैं towards each other at a place 108 kilometre apart. Speed of boat A in still water is 12 and that of B is 15 respectively. If A proceeds down and B proceeds up, then what will, after how, what time will they meet? तो देखिए दोनों के बीच की जो दूरी है वो 120 मीटर 8 मीटर की है। एक्चुअली किलोमीटर है, यहां पर मीटर दिया हुआ है, ये किलोमीटर होगा, इसको करेक्ट करना, किलोमीटर है। ठीक, किलोमीटर दूरी पर स्थित है। पहले और साथ में दिया हुआ है दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट चलते हैं। शांत जल में इसकी चाल और इसकी चाल 12 और 15 की है। ए धा, धारा के अनुप्रवाह और बी जो है धारा के उपप्रवाह चलता है, तो बताना है कितने समय बाद ये लोग मिलेंगे, ठीक है। तो अब इसको समझिए यहां से कि ए एक पॉइंट है, ठीक है, और बी दूसरा पॉइंट है। इन दोनों के बीच की दूरी 108 है किलोमीटर में। जब यहां पर x इसका स्पीड दे दिया कि ये 12 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है टुवर्ड्स बी, और ये जो चल रहा है ये 15 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है टुवर्ड्स, ठीक है, टुवर्ड्स यहां से इसके डायरेक्शन में चल रहा है, मतलब कि ए के डायरेक्शन में। तो आपको जब टाइम निकालने को कहा गया तो टाइम होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड। यहां पर आपको धारा की चाल दी गई है क्या, धारा की चाल नहीं दी गई है, और आपको इस चीज का नोट बनाना है कि जब relative speed के ऊपर क्वेश्चन आता है, यानी सापेक्ष गति के ऊपर boat and stream का सवाल आता है, तो उसमें y की कोई आवश्यकता नहीं होती। डायरेक्टली शांत जल में जो चाल है उस पर relative speed लगा के उसको सॉल्व कर देना। मतलब अगर relative speed हम लगाए ए बी का, तो relative speed क्या होता है, ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं तो 12 प्लस 15 हो जाएगा, 12 प्लस 15 मतलब 27 का स्पीड हो जाएगा इनका, 27 किलोमीटर पर आवर। टाइम क्या है तो 108 किलोमीटर डिवाइडेड बाय 27, दोनों को अगर बांट देंगे तो यहाँ पे 4 घंटा आएगा, 4 आवर्स, ठीक। तो 4 घंटा टाइम है, मतलब कि बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक। ऐसा क्यों हो रहा है उसके लिए थोड़ा सा मैं टाइम आपसे ले लेता हूं, यहां से समझते हैं कि ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है। कुछ लोग को डाउट आ रहा होगा कि सर ने यहां पर वाई क्यों नहीं लिया, कि वाई क्यों नहीं लिया उसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूं कि वाई यहां पर क्यों नहीं लेना है हमें, उसके बारे में थोड़ा सा हम डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए आप लोग यहां पर हेडिंग डाल देंगे relative speed, relative speed in boat and stream, in boat and stream, ठीक है, यानी कि सापेक्ष गति के ऊपर निर्धारित जब प्रश्न होता है, सापेक्ष गति, ठीक है, सापेक्ष गति नाव एवं धारा में, ठीक, नाव एवं धारा में, ठीक है, इसको आप नोट करके रख लिए कि हम यहां पर सापेक्ष गति डिस्कस कर रहे हैं नाव एवं धारा में। तो मैं दोनों केसेस आपको डिस्कस कर लेता हूं। सबसे पहली बात सपोज करिए कि यहां से जो धारा है वो इस डायरेक्शन में फ्लो हो रही है वाई की स्पीड से, धारा जो है वाई की स्पीड से चल रही है। तो अगर एक बोट है ये एक्स पी के स्पीड से चल रहा है इस डायरेक्शन में, और दूसरा बोट है यहां पर एक्स क्यू के स्पीड से चल रहा है इस डायरेक्शन में, ठीक, दूसरा बोट जो है वो इस डायरेक्शन में चल रहा है एक्स क्यू के स्पीड से।
मतलब आप खुद ही बताइए कि ये तो है, ये धारा की दिशा में चल रहा है तो इसका स्पीड हो जाएगा downstream स्पीड हो जाएगा पी का, दो की हो जाएगा एक्स पी प्लस का वाई। लेकिन ये जो ये जो बोट है ये अब धारा की विपरीत दिशा में चल रहा है। देखिए दोनों बोट आपस में एक दूसरे से उल्टे डायरेक्शन में चल रहे हैं, तो एक अगर downstream होगा तो दूसरा upstream होना पड़ेगा, क्योंकि स्ट्रीम जो है यानी जो आपकी नदी है उसकी डायरेक्शन को आप नहीं बदल सकते। मतलब ये upstream स्पीड में चलेगा, यू, यू जो होता है क्यू का हो जाएगा एक्स क्यू माइनस का वाई। अब जैसे ही ये दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में चलते हैं तो आप लोग क्या जानते हैं, आप लोग जानते हैं कि सापेक्ष गति जो होती है वो प्लस हो जाती है। मतलब सापेक्ष गति की यदि मैं बात करूं तो downstream स्पीड पी का प्लस upstream स्पीड क्यू का होगा। और जैसे ही आप इन दोनों को जोड़ने जाएंगे तो वाई और वाई कट जाएगा, तो वैल्यू क्या आया, X P plus X Q आया। क्या आपको यहां पर वाई की आवश्यकता है? क्या आपको यहां पर इस स्ट्रीम के स्पीड की आवश्यकता है? आपका जवाब होगा नहीं। तो अगर सेम मतलब ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं तो सापेक्ष गति में आपको यहां पर वाई की कोई आवश्यकता नहीं है। एक सा-, एक और मैं यहां पर कंडीशन ले लेता हूं जिसमें हम डिस्कस करेंगे सेम डायरेक्शन, ठीक है। तो अब सेम डायरेक्शन के केस को देखिए, अगर सपोज करिए कि स्ट्रीम जो है इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है तो स्ट्रीम हमेशा अपने स्पीड से वाई से फ्लो होगा। एक नाव जो है वो ये है एक्स क्यू जो इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, ठीक, यानी कि धारा की दिशा में इस डायरेक्शन में ही फ्लो हो रहा है एक्स क्यू। और एक और बोट है यहां पर जो कि एक्स पी से फ्लो हो रहा है, एक्स पी से सेम डायरेक्शन में। अब दोनों के दोनों downstream स्पीड से चल रहे हैं, मतलब downstream स्पीड जो पी का होगा, ठीक है, वो हो जाएगा एक्स पी प्लस का वाई, downstream स्पीड जो क्यू का होगा वो हो जाएगा एक्स क्यू प्लस का वाई। और क्योंकि जब दोनों के दोनों एक ही दिशा में चल रहे हैं तो अब सापेक्ष गति जब लगाने आओगे तो सापेक्ष गति जो है वो माइनस हो जाता है। सेम डायरेक्शन में क्या होता है, सेम डायरेक्शन में माइनस हो जाता है, मतलब स्पीड जो लगेगा वो downstream स्पीड पी का माइनस downstream स्पीड क्यू का लगेगा। और जैसे ही आप माइनस करोगे तो वाई प्लस में है, ये भी वाई प्लस में, दोनों माइनस हो जाएंगे, मतलब X P minus X Q आएगा। तो चाहे दोनों बोट सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं, चाहे वो अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, आपको ये समझना है कि वाई का इसमें कोई आवश्यकता नहीं है। इसीलिए मैंने वहां पर वाई के ऊपर कोई इंफॉर्मेशन दिया नहीं था, तो उसकी हमें आवश्यकता भी नहीं है। डायरेक्टली आप यहां पर क्या करेंगे, जो शांत जल में बोट की चाल है, ये इन दोनों को आप यहां पर सापेक्ष गति में लगा लेंगे, क्योंकि एक downstream में चल रहा था, दूसरा upstream में, मतलब दोनों के दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं। तो जब ऑपोजिट डायरेक्शन में चलते हैं तो यहां पर स्पीड जो है वो एडअप हो जाता है, ठीक है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है, इसको लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन भी दबाएं, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब से जो फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स चल रहा है उसमें हमारा और मोटिवेशन हाई रहता है कि हम आपको और बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करें, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे। A boat takes half the time to move a distance downstream and upstream if the ratio of speed of boat in still water to the current.
तो यहाँ पर दिया हुआ है कि टाइम जो बोट को लगता है वो धारा के अनुप्रवाह में तय किया गया और उपप्रवाह की तुलना में लगे हुए समय का आधा है, तो शांत जल में धारा की चाल और इसके, अ, मतलब कि शांत जल में नाव की चाल और धारा की चाल का अनुपात क्या है। मतलब टाइम जो लग रहा है भाई, टाइम जो लग रहा है अप downstream का और टाइम जो लग रहा है upstream का, इसके बारे में बोला गया कि अगर यहाँ पर एक घंटा लग रहा है तो यहाँ आधा घंटा लग रहा है। मतलब आपके पास अनुपात दिया हुआ है कि ये एक अनुपात दो है, ठीक। मतलब downstream स्पीड और upstream स्पीड कितना है, तो ये हो जाएगा दो अनुपात एक। तो मैंने आपको ट्रिक बता के रखा है, डायरेक्टली एक्स अनुपात वाई कैसे निकालोगे, इन दोनों को जोड़ देना, इन दोनों को जोड़ोगे तो तीन, इन दोनों को घटा देना तो यहाँ पर एक आएगा। मतलब तीन अनुपात एक में जो है नाव की चाल शांत जल में और गति जो है इसकी हो जाएगी करंट की। तो डायरेक्ट आप इस शॉर्ट ट्रिक के तहत इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। अगला सवाल देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, time taken by the boat to go upstream is thrice than the downstream. Speed of man in still water is what percentage of the stream of speed downstream if it covers 70 kilometer downstream in 2 hours 20 minutes. तो देखिए धारा की प्रतिकूल दिशा में लिया गया समय जो है निश्चित दूरी को तय करने में धारा के अनुकूल वाले समय का तीन गुना है। साथ में दे रहा है कि शांत जल में मनुष्य की गति और उसके अनुप्रवाह में चलने वाली गति के कितना प्रतिशत है आपको निकालना है, ताकि यहाँ पर 70 किलोमीटर की दूरी जो है दो घंटे 40 मिनट में तय करता है वो धारा की अनुकूल दिशा। तो इस इंफॉर्मेशन का कोई यूज नहीं है, डायरेक्टली आपको दिया गया है कि टाइम जो है downstream का अनुपात टाइम जो है upstream का। यहां बोल रहा है इसको तीन गुना समय लगता है, मतलब downstream स्पीड और upstream स्पीड में रेशियो अलग हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, क्योंकि speed inversely proportional to time होता है, तो तीन अनुपात एक होगा। मतलब x अनुपात y की यदि मैं बात करूं तो तीन प्लस एक हो जाएगा चार और तीन माइनस एक हो जाएगा दो, मतलब ये दो अनुपात एक हो रहा है। अब आपसे पूछ रहा था कि downstream स्पीड का कितना प्रतिशत x है, तो आप खुद बताइए कि x का मान कितना है, तो x का मान है दो, x का मान कितना है, x का मान है दो, और दो किसका प्रतिशत पूछ रहा है, दो पूछ रहा है downstream स्पीड का, तो downstream स्पीड हो गया तीन, ठीक है, दो बटा तीन मल्टीप्लाइड बाय सौ करोगे तो sixty six point six six प्रतिशत जो है इतना इसका परसेंटेज हो जाएगा। तो इसका कोई इंफॉर्मेशन का कोई जरूरत नहीं है, यहाँ पर सत्तर किलोमीटर downstream में चल रहा है दो घंटा तीस बीस मिनट में, क्योंकि आपको प्रतिशत में मान निकालना है ना, तो प्रतिशत में डायरेक्टली आप रेशियो से कैलकुलेट कर सकते हैं, टाइम एक्चुअल और स्पीड एक्चुअल से कोई यहाँ पर लेना देना नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ दिया speed of boat in stream, boat to that of stream जो है वो thirty four is to nine दिया हुआ है। फिर बोल रहा है boat goes downstream from one point to another in five hours, what is the time taken by the boat to cover the same distance upstream. देखिए सिंपल से सवाल है, यहाँ दिया हुआ है एक नाव जो है शांत जल में उसकी गति और धारा की गति का अनुपात चौंतीस अनुपात नौ दिया हुआ है। नाव एक बिंदु से दूसरे तक जाता है धारा की दिशा में पांच घंटे में, और समान दूरी तय करने में विपरीत दिशा में नाव को कितना समय लगेगा ये बताना है। तो देखिए सबसे पहली बात x अनुपात y दिया हुआ है कि नहीं दिया हुआ है, ये है आपका thirty four is to nine. जब भी आपको इस तरीके से एक्सप्रेशन मिले तो मैंने बताया downstream स्पीड और upstream स्पीड का जो अनुपात होगा वो इन दोनों को जोड़ देना, इन दोनों को जोड़ोगे तो कितना आएगा फोर्टी थ्री आएगा, इन दोनों को घटा देना, इन दोनों को घटाओगे तो आएगा पच्चीस, इस अनुपात में है इसका स्पीड।
अब देखिए डिस्टेंस सेम है, डिस्टेंस जब भी कांस्टेंट होता है तो हम क्या जानते हैं, speed inversely proportional to time होता है, ये हम जानते हैं। तो टाइम downstream और टाइम upstream का जो अनुपात होगा वो उल्टा होना चाहिए, जो कि है पच्चीस अनुपात फोर्टी थ्री। और सवाल में दिया हुआ है कि जब ये upstream जाता है पांच घंटे में इसको सॉरी downstream जब जाता है तो यहां पर पांच घंटे लगते हैं, मतलब इसका अगर पांच घंटे लग रहे हैं मतलब बटे में पांच हो रहा है यहां पर, तो इस upstream केस में भी क्या होगा, बटे में पांच कर दीजिए, तो चालीस बटे इतना करोगे तो आठ घंटे पूरे हो गए, और तीन बटे पांच का मतलब क्या हुआ, तीन बटे पांच में साठ गुना मल्टीप्लाई कर दीजिए, साठ मल्टीप्लाई कर दीजिए तो यहां पर आ जाएगा थर्टी सिक्स मिनट्स, मतलब कि आठ घंटे और छत्तीस मिनट में ये जो है upstream वाला केस को पूरा हो जाएगा। ठीक है, आशा करता हूं ये कैलकुलेशन आपको कैसे समझ में आया होगा, क्योंकि ये चीजें मैंने आपको अब तीसरी बार मैंने इस तरीके का प्रश्न लिया जहां पर एक्स वाई का रेशियो है, downstream upstream को डायरेक्टली कैसे करना है, downstream upstream आ गया तो टाइम upstream downstream का भी रेशियो आप निकाल सकते हैं रिवर्स करके। ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखेंगे। यहां से दिया हुआ two boats have the same speed of 10 kilometer per hour in still water. First boat starts from point P and goes upstream. At the same time, second boat starts from the same point P and goes downstream. After three hours, what will be the distance between them? तो देखिए एक जो है पॉइंट P है, इस पॉइंट P से 10 किलोमीटर प्रति घंटे से दो नाव चलती है। एक जो है P से शुरू होती है, धारा के विपरीत दिशा में जाती है, उसी समय दूसरी नाव P से चलती है, धारा की दिशा में चलती है। तो तीन घंटे बाद दूरी क्या होगी? देखिए सापेक्ष गति जो है वो हो जाएगी बीस, क्योंकि दोनों के दोनों, देखिए इसका उत्तर जो है वो तो 60 किलोमीटर है, बिना पेन चलाए आप यहां पर उत्तर दे सकते हैं, ठीक, क्योंकि पॉइंट P से यदि एक नाव जो है वो धारा के विपरीत दिशा में चल रही है जो 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है, तो दूसरी नाव जो है धारा की दिशा में चल रही है जो कि 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, तो इनका जो सापेक्ष गति होता है वो S1 plus S to होता है, क्योंकि ये दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, तो 10 प्लस 10 करोगे तो 20 किलोमीटर पर आवर जो है सापेक्ष गति हो जाएगी। यहां पर y की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अगर एक upstream चल रहा है तो इसमें y माइनस होगा और एक downstream चल रहा है तो इसमें प्लस y होगा, और अल्टीमेटली जब दोनों की सापेक्ष गति निकालोगे तो plus y minus y cancel out हो जाएंगे, तो 20 किलोमीटर पर आवर इसका आंसर हो, हो जाएगा स्पीड सापेक्ष का। लेकिन आपसे डिस्टेंस पूछ रहा था तो डिस्टेंस होता है स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम, और तीन घंटे तक ये लोग भागेंगे तो 20 किलोमीटर एक घंटे में ये लोग डिस्टेंस कवर कर रहे हैं मिलकर, तीन घंटे में जब मल्टीप्लाई कर लोगे इसको तो यहां से वैल्यू कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका 60 किलोमीटर, ठीक। तो इसलिए मैंने कहा कि इस पेन चलाने वाला सवाल नहीं है, डायरेक्टली ओरली आप इसको सॉल्व कर सकते हैं कि सापेक्ष गति 20 हो गया, 20 गुने तीन करोगे तो 60 किलोमीटर आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question. A boat takes 4 hours to travel from X to Y downstream and back from Y to X. If the distance from X to Y is 10.5 kilometer and the speed of the current is 9 kilometer per hour, then what is the speed of the boat in still water in kilometer per hour? देखिए एक नाव जो है धारा के प्रवाह की दिशा में x से y जाता है स्थान तक किसी जाने में, और धारा के प्रवाह के विपरीत y से x स्थान पर वापस आने में कुल समय जो लगता है वो चार घंटे का समय लगता है।
बोल रहा है x से y जब जाता है तो दस दशमलव पांच किलोमीटर की दूरी है और धारा की चाल जो है वो दिया हुआ है नौ किलोमीटर प्रति घंटे की। तो स्थिर जल में आपको बताना है नाव की चाल क्या है। मतलब देखिए आपको स्पीड ऑफ स्ट्रीम दिया हुआ है, ये है भाई y, और आपको क्या निकालना है, बोट की चाल निकालनी है, तो यह है x। ठीक, इस सवाल को सॉल्व करने के लिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन मैं यहां पर आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करना नहीं सिखाना चाहता। डायरेक्टली आप यहां पर ऑप्शन को यूज करके सॉल्व कर सकते हैं और यही बेस्ट तरीका है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करोगे कैलकुलेटिव होता है। ठीक है, तो मैं कैसे ऑप्शन को यूज करूंगा, पहले थोड़ा सा समझ लीजिए कि इस सवाल में हो क्या रहा है। एक पॉइंट है x और एक दूसरा पॉइंट है y। बोट जो है x से निकलकर y तक जाती है और y से निकल के वापस यहां तक। तो टाइम जो लगता है बोट को x से y जाने में प्लस टाइम जो लगता है बोट को y से x आने में वापस, इसका टोटल आपको टाइम दिया हुआ है चार घंटे का समय। ठीक, साथ में दिया हुआ है जब ये x से y जाती है तो downstream जाती है। मतलब समझिए कि बोट जो है, मतलब नदी जो है वो इस डायरेक्शन में बह रही होगी, y बराबर है नाइन किलोमीटर पर आवर। ठीक है, और y से x जब आएगी तो वापस आएगी, मतलब कि ये उल्टे डायरेक्शन में होगा। मतलब यहां से जाने में उसका जो स्पीड लगेगा वो upstream स्पीड लगेगा, और upstream स्पीड अभी तक आप जान ही चुके होंगे x माइनस वाई होता है, तो x minus nine kilometre per hour होगा। यहां से जब वापस आओगे तो downstream स्पीड लगेगा जो कि होता है x प्लस वाई, यानी कि x plus nine kilometre per hour इसका downstream स्पीड हो गया। upstream स्पीड हो गया, downstream स्पीड हो गया। तो टाइम जो होता है वो होता है distance divided by speed. Time क्या है, तो टाइम होता है भाई डिस्टेंस, ये आपका डिस्टेंस है, डिवाइडेड बाय स्पीड करने पर टाइम आता है। तो टाइम x से y तक कितना लगेगा, जो डिस्टेंस है, अब डिस्टेंस का वैल्यू दिया हुआ है साढ़े दस किलोमीटर का, मतलब यहां से जो टाइम लगेगा x से y जाने में साढ़े दस किलोमीटर डिवाइडेड बाय जो स्पीड है वो है x माइनस वाई की, यानी x माइनस नाइन, प्लस वापस आने में फिर से साढ़े दस किलोमीटर डिवाइडेड बाय जो स्पीड है वो है x प्लस नाइन। इसका वैल्यू कितना है, चार घंटे। अब देखिए इस सवाल को पूरा सॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं है, आप इसको पूरा सॉल्व करोगे तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा जिसमें x के दो रूट्स निकलेंगे और उससे आपको सॉल्व करना होगा। ठीक है, लेकिन हमारे पास जो है जब ऑप्शन दिया हुआ है तो क्यों ना हम ऑप्शन का यूज करें। जब ऑप्शन चूज करना है तो यहां पर आप इस चीज को समझिए कि आपको एक इंटीग्रल वैल्यू चाहिए। ठीक है, तो कोई ऐसा ऑप्शन देखिए जो यहां साढ़े दस से पूरी तरह से कटे। जैसे कि थोड़ा सा अगर आप ऑप्शन को देखेंगे तो कौन सा वैल्यू यहां पर डालना अच्छा रहेगा। अगर सपोज करिए कि मैं यहां पर ऐसा कोई वैल्यू डालूं जो नौ पर जोड़ने पर ऐसा कोई वैल्यू है जो दस से कटे, जैसे कि फॉर एग्जांपल यदि मैं बारह देखूं, ठीक, बारह को लगाने से क्या होता है, यहां पर इक्कीस होता है जो इसका दुगना है। तो अगर मैं यहां पर बारह डालूं तो ये बारह माइनस नौ होगा, मतलब ten point five divided by three, और यहां पर अगर मैं इसमें टेन पॉइंट फाइव, ठीक है, डिवाइडेड बाय बारह प्लस नौ करूं तो ट्वेंटी वन आएगा। ठीक, तो इससे हो क्या रहा है, ये इसको दो बार काट रहा है मतलब दशमलव पांच, ये इसको तीन, तीन दशमलव पांच बार काट रहा है, मतलब वैल्यू जो है वो आ रही है थ्री पॉइंट फाइव प्लस का जीरो पॉइंट फाइव और इन दोनों को जोड़ने पर कहीं ना कहीं चार ही तो आ रहा है, मतलब बारह जो है ये सही उत्तर है। तो आप थोड़ा सा यहां पर कैलकुलेशन को मेंटली करने की कोशिश करिए कि जब यहां तक हम पहुंच गए, इसके बाद x कहां से आएगा, x तो ऑप्शन में दिया हुआ है ना, तो डायरेक्टली आप ऑप्शन में को डायरेक्टली स्कैन करिए और देखिए ऐसा वैल्यू जो यहां पर साढ़े दस के साथ पूरी तरह से कट रहा है। मैंने देखा कि यहां पर तीन जो है इसको साढ़े पांच बना रहा है और इक्कीस जो है इसको इसका दुगना हो रहा है, तो दोनों को जोड़ने पर चार बन रहा था, इसलिए मैंने डायरेक्टली बारह का वैल्यू लेकर चेक किया। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। A man can row to a place 48 kilometre distant and back in 14 hours. He finds that he can row 4 kilometer with the stream in the same time as 3 kilometer against the stream. What is the speed of the stream? तो यहां पे दिया हुआ है 48 किलोमीटर जाकर वापस आने में, यानी कि देखिए एक डिस्टेंस पे ए से बी ये 48 किलोमीटर का है, यानी यहां से इसे जाकर वापस आने में जो समय लग रहा है वो दिया हुआ है, अ, 48 का। मतलब देखिए टाइम जो इसे लगता है ए से बी जाने में प्लस टाइम जो इसे लगता है बी से ए आने में, इन दोनों का जो सम है ये 14 घंटे दिए हुए हैं। और टाइम होता है भाई, टाइम होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड। अब स्पीड लगाए तो कौन सा लगाए, आपको सवाल में यह दिया हुआ है कि upstream speed with the stream और अगेंस्ट द स्ट्रीम का रेशियो दिया हुआ है, मतलब downstream स्पीड अनुपात upstream स्पीड का जो रेशियो है ये हमें दिया हुआ है चार अनुपात तीन का, ठीक। तो अगर मैं मान लूं कि फोर एक्स और थ्री एक्स जो है ये एक्चुअल स्पीड है, इससे होगा ये कि जाते वक्त मान लेते हैं कि ये downstream जा रहा है, अगर ये downstream जा रहा है तो आते वक्त upstream दिया जाए, क्योंकि देखिए अगर यहां पर नहीं दिया है ना सवाल में कि ये downstream जाते वक्त है कि आते वक्त है, बस बोल दिया कि जाकर वापस आ रहा है, तो इसमें बस आपको ये समझना है कि एक डायरेक्शन अगर downstream है तो दूसरा डायरेक्शन upstream हो जाएगा, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो सपोज करिए कि अगर downstream टाइम है तो जाने में 48 किलोमीटर, ठीक है, और स्पीड कितना तो फोर एक्स, तो 48 डिवाइडेड बाय फोर एक्स हो जाएगा, प्लस यहां से 48 डिवाइडेड बाय थ्री एक्स हो जाएगा, क्योंकि टाइम होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, तो डिस्टेंस 48 है, स्पीड यहाँ फोर एक्स होगा downstream में, और एक जगह फोर एक्स है तो दूसरी जगह थ्री एक्स होगा क्योंकि upstream केस दूसरा बन जाएगा, ठीक। तो इसका वैल्यू जो है वो है 14। तो बताइए भाई कितना आ रहा है, अगर मैं इसे काटूं पूरी तरह से चार से तो यहां पर आपका बन जाएगा 12, इसे यदि काटूं चार तीन से तो बन जाएगा 16, 12 प्लस 16 28 हो गया, बटे एक्स हो गया, ये 14 के बराबर है, 14 इसको दो बार काटेगा मतलब एक्स का वैल्यू 2 है। एक्स का वैल्यू 2 होने का मतलब हमारा जो downstream स्पीड है वो 8 होगा और जो upstream स्पीड है वो 6 हो जाएगा, क्योंकि ये फोर एक्स लिया था हमने थ्री एक्स लिया था, मतलब ये 8 हो जाएगा, एक्स का मान 2 है और एक्स का मान 3 है तो ये 6 हो जाएगा। अब बताइए निकालना क्या था, धारा की गति निकालनी है आपको, वाई निकालना है।
अब ये तो हम सीख ही चुके हैं ना कि डीएस अगर हमारे पास है, यूएस हमारे पास है, तो वाई कैसे निकालना है, इन दोनों को माइनस कर देंगे, आठ माइनस छह डिवाइडेड बाय दो, जो कि हो जाएगा एक किलोमीटर पर आवर। दो बटा दो हो गया, दो बटा दो मतलब एक किलोमीटर पर आवर जो है ये आपके धारा की चाल है, मतलब कि स्पीड ऑफ स्ट्रीम है, ठीक है। स्पीड ऑफ स्ट्रीम निकालनी थी तो इन दोनों को माइनस करके आधा करना पड़ता है। अगर स्ट्रीम ऑफ मतलब कि बोट की स्पीड निकालनी होती तो दोनों को जोड़ के आधा करते, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं यहां से। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, राघव जो है swims 23 kilometre with the flow in 2 hours and against the current he covers 10.5 kilometre in 3 hours. Under certain circumstances the speed of flow got reduced by 1.5 kilometre. What is the time taken by Raghav to cover 14 kilometre by the change in downstream by the change flow? ठीक है, दो घंटे में अगर वो 23 किलोमीटर चल सकता था, मतलब तैर सकता था, ठीक है, प्रवाह के साथ ही इतना चल सकता था, मतलब कि आपको दिया हुआ है कि यहां पर जो वैल्यू है विद द फ्लो है, मतलब downstream स्पीड है ये। downstream स्पीड मतलब 23 किलोमीटर डिवाइडेड बाय 2 करोगे तो 11.5, 11.5 किलोमीटर पर आवर, ये इसकी स्पीड है downstream स्पीड। और साथ में दिया हुआ है कि धारा की विपरीत दिशा में तीन घंटे में इतना चलता है, मतलब धारा की विपरीत दिशा का मतलब क्या होता है, upstream स्पीड होता है। इसका मतलब है कि ये 10.5 किलोमीटर चलेगा तीन घंटे में, तो इसको साढ़े तीन किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड हो जाएगी, ठीक। अब यहां से आपको बोला गया है कि अब बदले हुए प्रवाह में, मतलब कि अब कुछ परिस्थितियों से प्रवाह की गति जो इतने से घट जाती है, तो बताना है कि उसे 14 किलोमीटर चलने में, और वो भी अनुप्रवाह में, मतलब धारा की दिशा में जाने में, कवर करने में लगने वाला समय क्या होगा। अब आप खुद बताइए कि x का मान क्या है, y का मान क्या है। एक्चुअली x का मान होता है इन दोनों को जोड़ के आधा करना। जैसे ही साढ़े ग्यारह में साढ़े तीन को जोड़ोगे तो यहां पर बन जाएगा पंद्रह, ठीक है, पंद्रह डिवाइडेड बाय दो, मतलब कि 7.5 किलोमीटर पर आवर। और यदि आपसे पूछा जाए y का मान क्या है, तो y का मान होता है इन दोनों को घटा देना, साढ़े ग्यारह और साढ़े तीन को घटा दोगे तो आठ आएगा। आठ डिवाइडेड बाय दो करने पर चार किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड आ रही है, ठीक। अब सवाल में दिया हुआ है कि किसी परिस्थिति में, विशेष परिस्थिति में ये वाली जो स्पीड है ये कम हो गई एक डेढ़ किलोमीटर से प्रति घंटे की स्पीड से, मतलब एक्चुअली अब जो y है वो y का वैल्यू कितना है, तो 2.5 किलोमीटर पर आवर की, ठीक। अब आपसे सवाल में पूछ रहा था कि अगर अब यहां पर ये downstream स्पीड में चलता है तो downstream स्पीड में x तो इतना होगा, y इतना होगा, मतलब downstream स्पीड हुआ तो कितना हुआ, downstream स्पीड हो जाएगा साढ़े सात प्लस ढाई, मतलब कि 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है। और इसे जो स्पीड डिस्टेंस कवर करना है वो 14 किलोमीटर का कवर करना है। तो टाइम बताइए क्या होता है, टाइम होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, तो 14 डिवाइडेड बाय दस करना होगा, मतलब 1.4 घंटे, एक घंटे और दशमलव चार और, मतलब देखिए एक घंटा पूरा हो गया और दशमलव चार का मतलब क्या है, पॉइंट फोर आवर में अगर 60 मल्टीप्लाई किया जाए तो 24 मिनट आएगा, 24 मिनट, ठीक। एक घंटा और 24 मिनट बी सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। यहां तक समझ में आ गई बात है, आशा करता हूं ये समझ में आया होगा आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं।
A man can row 14 kilometer per hour in still water. If the speed of the current is 6 kilometer per hour, it takes 7.5 hour more in upstream than in downstream. What is the for the same distance, then what is the distance? एक आदमी जो है शांत जल में 14 किलोमीटर तैर सकता है। यदि धारा की गति 6 किलोमीटर प्रति घंटे है तो समान दूरी के लिए धारा की विपरीत दिशा में धारा की दिशा की अपेक्षा साढ़े सात घंटे ज्यादा लगते हैं। तो आपको बताना है दूरी कितनी है। तो देखिए समझिए वैल्यूज दिए हैं तो क्या दिए हैं और फाइंड क्या करना है। आपको फाइंड करना है कि डिस्टेंस कितना है, ठीक है, कितनी दूरी यहां पर तय की जा रही है। आपको दिया क्या है, शांत जल में इतना है स्पीड, मतलब आपको दिया है एक्स का वैल्यू जो कि है 14 किलोमीटर पर आवर, ठीक, और धारा की चाल दी हुई है, धारा की चाल का मतलब क्या, वाई दिया हुआ है जो कि है 6 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। यहां तक समझ में आ गई बात, एक्स और वाई दोनों दिया हुआ है। अब सवाल समझिए दिया क्या हुआ है, आपको चलना है कुछ दूरी, उस दूरी में टाइम जो upstream में लगा माइनस जो टाइम downstream में लगा, इसका वैल्यू साढ़े सात घंटे दिए हुए हैं। अब upstream टाइम निकालने के लिए आपके पास upstream स्पीड होना चाहिए, downstream टाइम लगाने के लिए आपके पास downstream स्पीड होना चाहिए। तो अगर एक्स और वाई है तो downstream स्पीड क्या होता है, एक्स प्लस वाई, मतलब 20 किलोमीटर पर आवर। और अगर आपके पास एक्स और वाई है तो upstream स्पीड कैसे निकलता है, ये निकलता है एक्स माइनस वाई से, मतलब 8 किलोमीटर पर आवर। मान लीजिए कि जो दूरी है वो दूरी हम एक्स दूरी को कवर कर रहे हैं, तो यहां पर जब एक्स दूरी कवर हो रही है upstream स्पीड में तो स्पीड आपका 8 लगेगा, माइनस जब एक्स दूरी कवर हो रही है, सेम दूरी को डिस्टेंस को कवर हो रहा है downstream में, तो यहां पर 20 से डिवाइड करना होगा, इतना टाइम लगेगा, क्योंकि distance divided by speed, distance divided by speed he time होता है। तो एक्स डिस्टेंस जो है वो हमें निकालना है, हमने मान लिया एक्स दूरी कवर करनी है, तो upstream स्पीड से डिवाइड करोगे इतना टाइम लगेगा, downstream स्पीड से डिवाइड करोगे इतना टाइम। तो इन दोनों टाइम में साढ़े सात घंटे का डिफरेंस है, ठीक। एलसीएम ले लेते हैं, कितना आ जाएगा, इन दोनों का एलसीएम ले लेते हैं, 40 आ जाएगा, ठीक है। तो ये बन जाएगा five x minus two x, मतलब कि थ्री एक्स डिवाइडेड बाय चालीस बराबर कितना है, तो साढ़े सात है। साढ़े सात को ये जो तीन है ये ढाई बार काट देगा, और ढाई गुने चालीस करने पर एक्स का मान जो है ये हो जाएगा सौ किलोमीटर, हंड्रेड किलोमीटर, ठीक। यहां तक बातें समझ में आ गई। तो सौ किलोमीटर यानी सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक समझ में आ गई बातें। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखते हैं, boat going upstream can cover a certain distance in six hours. The speed of the stream is half the speed of the boat in still water. How much time will the boat take to cover the same distance downstream? तो नाव जो है, नाव के प्रतिकूल दिशा में छह घंटे तय करने में लगता है। धारा की गति जो शांत जल में और नाव की गति जो आधी है। तो यहां पर आपको दिया हुआ है नाव की गति जो है धारा की जो चाल है उससे, मतलब धारा की चाल जो है नाव की चाल शांत गति से आधी है, ठीक है। और समान दूरी को अनुकूल दिशा में तय करने में कितना समय लगेगा, मतलब देखिए आपको सबसे पहली बात दिया हुआ है एक्स और वाई का अनुपात।
बोल रहा है कि अगर ये एक है तो ये इसका आधा है, या मैं इस दो को इस तरफ भेजकर ऐसा भी लिख सकता हूं कि इसका जो वैल्यू है दो अनुपात एक है, ऐसा लिख सकते हैं, दो अनुपात एक। मतलब शांत जल में जो ध-, नाव की चाल है और धारा की चाल है वो दो अनुपात एक है। अगर ये दो अनुपात एक है तो अभी तक आप सीख ही चुके हैं कि downstream स्पीड का रेशियो upstream स्पीड का रेशियो कैसे निकालना है। इसमें आपको ये दोनों जोड़ना होता है, तीन आएगा, इन, इन इसमें upstream में इन दोनों को घटाना होता है जो कि एक आएगा। मतलब downstream स्पीड और upstream स्पीड का जो अनुपात है वो तीन अनुपात एक है। तो टाइम downstream जो लगता है और टाइम जो upstream लगता है, यानी कि धारा की दिशा में और धारा की विपरीत दिशा में जो समय लगेगा उसका अनुपात रिवर्स हो जाएगा, क्योंकि जब डिस्टेंस सेम है तो स्पीड और टाइम इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। स्पीड का रेशियो तीन अनुपात एक आया तो टाइम का रेशियो जो है वो वन रेशियो थ्री आएगा। अब सवाल को थोड़ा सा देखिए, यहां दिया हुआ है upstream speed, upstream can cover the same distance in six hours, मतलब इस तीन का मान जो है वो छह घंटा दिया हुआ है, कितना, दुगना, इसका दुगना। तो पूछ रहा है कि downstream सेम डिस्टेंस कवर करने में कितना लगेगा। अगर भाई इस तीन का दुगना करने पर छह घंटे आया तो इस एक का भी दो गुना करोगे तो दो घंटे ही तो आएगा, मतलब downstream टाइम जो है वो दो घंटे हो जाएंगे। बी जो है सवाल का सही उत्तर। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए अब बढ़ते हैं हम अगले सवाल की ओर। Ravi rows a boat upstream in a river from point A to B in 4 hours. Had the river been still, he would have still completed the journey in 3 hours. How much time will it take for the Ravi to row the boat from B to point A? ठीक, देखिए रवि जो है नाव के नदी के दिशा में, मतलब एक नदी में धारा के प्रतिकूल बिंदु ए से बी जाने में चार घंटे लगता है, और बोल रहा है कि अगर शांत जल होती उस केस में से तीन घंटे में समय पूरा हो जाता। रवि जो है बिंदु बी से ए तक चलाने में कितना समय लगेगा? तो सपोज करिए, देखिए भाई यहां पर समझिए हो क्या रहा है। ये बिंदु एक है और ये बिंदु बी है। सबसे पहली बात, ये प्रतिकूल दिशा में जा रहा है, मतलब वाई जो है इस दिशा में बह रही होगी, मतलब यहां से उल्टे दिशा में, क्योंकि कहा गया है जब ए टू बी जाता है तो upstream जाता है, यानी धा-, धारा के प्रतिकूल दिशा में, यानी कि उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में चलती है। और ऑपोजिट डायरेक्शन में चलने का मतलब टाइम जो upstream लग रहा है इसका वैल्यू दिया हुआ है चार घंटे, और साथ में बोला गया कि had the river been still, मतलब आपको बोला जा रहा है कि अगर ये y यहां पे नहीं होता तो जब ये यहां से जाता तो x की स्पीड से जाता, मतलब टाइम जो लग रहा है शांत जल में उसका टाइम दिया हुआ है तीन घंटे। ठीक, अब आप इस चीज को थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए कि टाइम upstream अनुपात टाइम जो x का लगा वो है आपका चार अनुपात तीन का, मतलब जो स्पीड होगा upstream स्पीड अनुपात जो, अ, x होगा इसका अनुपात तीन अनुपात चार होना चाहिए।
तीन अनुपात चार होना चाहिए। और आप लोग जानते हैं, ये भली भांति जानते हैं, upstream स्पीड का मतलब होता है x minus y. Upstream speed का मतलब क्या होता है, तो x minus Y होता है, ये x minus Y होता है, ठीक। मतलब अगर आप इस रेशियो को थोड़ा गौर से देखें कि x अनुपात y क्या है, तो x का अनुपात चार है और x minus Y का अनुपात तीन है। तो क्या मैं यहां से एक रिजल्ट यहां पे आपके स्क्रीन पर लिख सकता हूं कि x अनुपात y जो होगा, x अनुपात y जो होगा चार अनुपात एक होना चाहिए, क्योंकि आप खुद ही देखिए यहां पर x का मान जो है चार है और x minus Y का मान तीन है, तो x का मान तो चार है और y मतलब कि चार में एक माइनस करने पर तो तीन आएगा, मतलब x और y का अनुपात इतना होना चाहिए। मतलब अगर मैं आपसे पूछूं कि downstream स्पीड का अनुपात क्या होगा, इसी अनुपात में अगर downstream स्पीड का भी अनुपात हम निकालें, मतलब इसी अनुपात में मैं x plus Y भी निकालूं तो वैल्यू जो है वो यहां से पांच आना चाहिए। पांच आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? मतलब अगर यहां से आपसे पूछा जाए कि टाइम x और टाइम मतलब टाइम का अनुपात upstream और downstream में चार अनुपात तीन है, तो यहां से आपका जो टाइम जो रेशियो बनेगा वो टाइम का उल्टा हो जाना चाहिए। मतलब देखिए अब यहां से आपको मैं कुछ चीजें डायरेक्टली लिखूंगा, कुछ चीजें आपको समझ में आना चाहिए, जैसे कि देखिए upstream स्पीड और downstream स्पीड का अनुपात। तो upstream स्पीड और downstream स्पीड का जो रेशियो होगा वो चार माइनस एक करने पर तीन और चार प्लस एक करने पर पांच आएगा। तो टाइम upstream और टाइम downstream का रेशियो इसका उल्टा होना चाहिए, पांच अनुपात तीन होना चाहिए। अब आप खुद बताइए कि टाइम downstream कितना लगेगा, क्योंकि देखिए यहां से आप जब जा रहे हैं यहां पर तो upstream क्या रहा है, और सवाल में क्या पूछा कि बी से ए जाने में कितना समय लगेगा। आप, आपको ये समझना चाहिए कि अगर ए से बी जाने में प्रतिकूल दिशा है तो बी से ए में अनुकूल दिशा होगी, यानी downstream वाली दिशा होगी। और जब ये ए से बी जाता है तो चार घंटे लगते हैं, मतलब ये जो पांच यूनिट है upstream वाला स्पीड, इसका मान है पांच का मान जो है वो है चार घंटे, फोर आवर्स, ठीक। तो आपसे पूछ रहा था कि बताइए वापस आने में कितना टाइम लगेगा, तो तीन यूनिट लगेगा, मतलब चार बाय पांच मल्टीप्लाइड बाय थ्री कर लो तो हो जाएगा बारह डिवाइडेड बाय पांच, मतलब दो घंटे तो पूरे लग गए, और दो बटे पांच यानी कि पॉइंट फोर, तो चौबीस मिनट और लगेगा, ट्वेंटी फोर मिनट, ठीक। तो इसका सही उत्तर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, ठीक है। आशा करता हूं ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा, क्योंकि देखिए दो घंटे दो सही दो बटा पांच, दो बटे पांच का मतलब क्या है, मल्टीप्लाइड बाय साठ करना होगा। पांच से यदि इसको काटू तो बारह बार कट रहा है, तो बारह इंटू दो करोगे तो यहाँ पर चौबीस मिनट और लगे, तो दो घंटे लगेंगे और साथ में चौबीस मिनट। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ दिया हुआ है, a boat covers 48 kilometre upstreams and 72 kilometre downstream in 12 hours, while it covers 72 kilometer upstream and 48 kilometer downstream in 12 13 hours, what is the speed of stream? देखिए नाव जो है 12 घंटे में 72 किलोमीटर धारा के विरुद्ध और अ, 48 किलोमीटर धारा के सापेक्ष जाती है। साथ ही साथ 13 घंटे में 48 किलोमीटर धारा के विरुद्ध और 72 किलोमीटर इसके दिशा में जाती है। तो धारा की चाल क्या है? देखिए इस सवाल को सॉल्व करने के लिए आपको डायरेक्टली ये पता होना चाहिए कि टाइम जो होता है ये होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, दूसरा कोई चाल तरीका यहाँ पर नहीं है, ठीक। तो 48 किलोमीटर जब upstream जा रहा है तो टाइम जो लगेगा वो 48 डिवाइडेड बाय upstream स्पीड लगेगा। 72 किलोमीटर downstream जा रहा है तो 72 डिवाइडेड बाय downstream स्पीड लगेगा और इसका टोटल वैल्यू दिया हुआ है 12 घंटे का, ठीक। साथ में दिया हुआ है कि जब ये 32 72 किलोमीटर upstream जाता है प्लस downstream जाने में जब 48 किलोमीटर downstream जा रहा है तो यहाँ पर 13 घंटे लगते हैं। अब आपको सवाल में यही दिया है कि स्पीड ऑफ स्ट्रीम क्या है। देखिए इस तरीके के सवाल में आपको मैंने कई बार बताया है कि शिफ्टिंग अप्रोच लग जाते हैं जब इन दोनों का सम सेम होता है। अगर मैं 48 प्लस 72 करूँ तो इन दोनों को जोड़ने पर 120 आता है और 72 प्लस 48 करूँ तो इन दोनों को जोड़ने पर भी कितना आता है, तो 72 ही आता है। इस तरीके के सवाल में करना क्या है, आप बस देखिए कि यहाँ से यहाँ जाने में प्लस एक घंटा हो रहा है और मैंने किया क्या, मैंने यहाँ से यहाँ पर 24 किलोमीटर बढ़ाया और यहाँ से यहाँ पर 24 किलोमीटर कम किया, यानी मैंने शिफ्टिंग किया, downstream 24 किलोमीटर को निकाल के मैंने यहाँ पर शिफ्ट कर दिया upstream में। तो मैं ये कहता हूँ कि भाई इस 48 किलोमीटर को भी क्यों रखना, इस 48 किलोमीटर को भी यहाँ से हटा दो, पूरा का पूरा हटा के यहाँ पे शिफ्ट कर दो। तो 48 किलोमीटर जब मैं शिफ्ट करूँगा तो ये बन जाएगा 120 डिवाइडेड बाय upstream. और जब यहाँ 24 किलोमीटर शिफ्ट करने पर एक घंटा बढ़ रहा था तो 48 किलोमीटर शिफ्ट करने पर 2 घंटा बढ़ेगा और 2 घंटा बढ़ने का मतलब ये हो जाएगा 15 घंटे। मतलब अगर मैं इससे सॉल्व करूँ तो आपका डायरेक्ट आंसर आ जाएगा 15 से 8 बार मल्टीप्लाई करने पर यह आता है, मतलब upstream स्पीड जो है वो 8 किलोमीटर पर, पर आवर की है। और यदि मैं यहाँ से रिवर्स कैलकुलेट करूँ, अब देखिए downstream स्पीड निकालने के लिए तरीके बहुत सारे, आप इस upstream को निकाल के यहाँ डाल सकते हो, या आप ऐसा भी कर सकते थे कि अगर यहाँ पर उल्टा देखेंगे तो यहाँ से इस तरफ जब शिफ्ट हो रहा था, शिफ्टिंग अप्रोच से ही यदि आप सॉल्व करना चाहिए तो ऐसा समझिए, जब मैं यहाँ नीचे से ऊपर की ओर जाऊँ तो यहाँ से मैंने 24 किलोमीटर downstream के बजाय, मतलब upstream की जगह downstream में मैंने 24 किलोमीटर शिफ्ट किया और ऐसा करने पर मेरा यहाँ से यहाँ पर एक घंटा कम हो रहा है। तो मैं कहूँगा कि 48 भी क्यों रखना, इसको भी यहाँ दे दो। तो इसको भी यहाँ देने पर 120 किलोमीटर आप जाओगे downstream, और यहाँ पर जब 24 किलोमीटर शिफ्ट करने पर एक घंटा कम हो रहा था, तो जब यहाँ पर, अ, 48 किलोमीटर शिफ्ट करोगे तो अब यहाँ पर जो टाइम लगेगा वो इसमें 2 घंटा और कम लगेगा, तो यहाँ पर 10 घंटे लगेंगे। मतलब अब, अ, downstream स्पीड जो है वो 12 किलोमीटर पर, पर आवर की है। जब हमारे पास downstream स्पीड है, जब हमारे पास upstream स्पीड है, तो स्पीड ऑफ स्ट्रीम निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। आप यहाँ पर डायरेक्टली निकाल सकते हैं, y बराबर हो जाएगा 12 माइनस आठ यानी कि 4 डिवाइडेड बाय 2, इतना kilometre per hour, 2 kilometre per hour, ठीक। तो ये हमारा सही उत्तर हो जाएगा, ए इस सवाल का सही उत्तर है, ठीक। तो शिफ्टिंग अप्रोच हर जगह नहीं लगता, लेकिन वहाँ ऐसे जगह पे जरूर लगता है जब दो इक्वेशन दो वेरिएबल है और इन दोनों के कोएफिशिएंट का जो सम है वो सेम है, ऐसे कंडीशन में शिफ्टिंग लगता है। ये मैंने आपको परसेंटेज में भी बताया है, टाइम स्पीड डिस्टेंस में भी बताया था। अब एक और सवाल है boat and stream में, इसमें भी इस तरीके से बनता है, ठीक। चलिए एक दो सवाल और लेते हैं इस पैटर्न का, जहाँ पर आपका वैल्यूज ऐसे नहीं आ रहे, जैसे फॉर एग्जांपल इस सवाल में पांच किलोमीटर upstream, साढ़े सात किलोमीटर downstream जाने में पैंतालीस मिनट और साथ में पांच किलोमीटर downstream और ढाई किलोमीटर upstream जाने में पच्चीस मिनट। तो आपको बताना है कि छह किलोमीटर upstream जाने में कितना समय लगेगा। तो सवाल में क्या दिया हुआ है, पैंतालीस मिनट लगते हैं धारा के विपरीत पांच किलोमीटर, मतलब पांच किलोमीटर upstream जाएगा तो upstream डिवाइड कर दो, इतना टाइम लगेगा। प्लस यहां से साढ़े सात किलोमीटर जब downstream जा रहा है तो downstream स्पीड डिवाइड कर लो, इतना टाइम लगेगा। दोनों को कंबाइंड टाइम पैंतालीस मिनट का लग रहा है तो 45 डिवाइडेड बाय 60 कर लेते हैं, क्योंकि जब हम यहाँ पर किलोमीटर पर आवर की बात कर रहे हैं, ठीक है, कितना मिनट लगेगा, चलिए ठीक है, किलोमीटर पर आवर में पहले निकाल लेते हैं तो आंसर आवर में आएगा, बाद में लास्ट में उसको मिनट में हम कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक। या आप चाहें तो किलोमीटर प्रति मिनट में भी सॉल्व कर सकते हैं, कोई गलती उसमें नहीं है। तो अगर आप इसको मिनट में करना चाहते हैं तो मिनट में रहने दीजिए, इतना मिनट लग रहा था, ठीक। चलिए अब दूसरे वाले केस में देखते हैं कि it can go five kilometre downstream, मतलब पांच किलोमीटर downstream जा सकता है और ढाई किलोमीटर upstream जा सकता है, ठीक है। और ऐसा करने के लिए उसे पच्चीस मिनट का समय लगता है। तो ये किलोमीटर प्रति मिनट वाली स्पीड हम डाल रहे हैं यहाँ पे, तभी जाके उत्तर यहाँ मिनट पे आ रहा है। आपको क्या निकालना है, छह किलोमीटर upstream जाने में कितना लगेगा। तो देखिए अब यहां से आप थोड़ा सा समझिए, आपको यहाँ upstream स्पीड निकालना है। क्या निकालना है, upstream स्पीड। तो अगर मुझे डाउन upstream स्पीड चाहिए तो downstream वाला एलिमिनेट करना पड़ेगा। तो देखिए एलिमिनेट करने के लिए आपको यहां से ये वाला वैल्यू जो है इसको हटाना चाहिए। मतलब कि अगर मैं downstream और downstream को इक्वल करना चाहूं तो आप बताइए कि कैसे इक्वल हो सकता है। यहां मुझे पांच दिख रहा है, यहां पे मुझे साढ़े सात दिख रहा है। तो अगर मैं इसमें तीन मल्टीप्लाई करूं और इसमें दो मल्टीप्लाई करूं तो दोनों इक्वल हो जाएंगे और यहां पर कट जाएगा सारी चीजें। दो से मल्टीप्लाई करने का मतलब दस बटा upstream स्पीड प्लस पंद्रह बटा downstream स्पीड बराबर यहां पर नब्बे हो जाएगा। मतलब मैंने पहले वाले इक्वेशन को दो से मल्टीप्लाई किया, इसको तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो यहां पर साढ़े सात आ जाएगा, सेवन पॉइंट फाइव बटा upstream स्पीड, और ये बन जाएगा आपका पंद्रह बटे downstream स्पीड बराबर हो जाएगा सेवेंटी फाइव। अब दोनों को माइनस कर दीजिए, माइनस इसलिए करना है क्योंकि ये पंद्रह बटा downstream पंद्रह बटा downstream कर जाएगा। दस में से साढ़े सात गया तो बचा two point five divided by upstream, ठीक। इसका वैल्यू हो जाएगा नब्बे माइनस ऑफ पचहत्तर करने पर पंद्रह आ रहा है। अब पंद्रह से इसको मैं काटूं तो वैल्यू बताइए कितना आ जाएगा, upstream स्पीड आ जाएगा, upstream स्पीड आ जाएगा one by six, one by six kilometre प्रति मिनट की, ठीक, one by six kilometre per minute की स्पीड है, क्योंकि देखिए पंद्रह नीचे आएगा ना तो upstream speed one by six kilometre per minute है। अब यहां से आपको बताना था कि इतना किलोमीटर कवर करने में कितना मिनट लगेगा। तो टाइम होता है भाई डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, छह का हमारा डिस्टेंस है, स्पीड एक बटे साठ का है तो एक बटे छह का है तो एक बटा छह मतलब छह फिर से ऊपर जाएगा, तो छत्तीस मिनट लगेंगे, थर्टी सिक्स मिनट।
तो हमने यहाँ पर मिनट को कन्वर्ट ही नहीं किया क्योंकि उत्तर अल्टीमेटली मिनट में हमको निकालना था, तो मैंने स्पीड को किलोमीटर पर मिनट में ही लिखा है, तो one by six kilometre per minute ये चल रहा है, ठीक। इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। एक आखिरी सवाल देखते हैं। 30 किलोमीटर upstream 44 किलोमीटर downstream जाने में 10 घंटे लगते हैं। ऑल्सो 40 किलोमीटर upstream 55 किलोमीटर downstream जाने में 13 घंटे लगते हैं। Find the speed of man in still water. तो देखिए 30 किलोमीटर और 45 किलोमीटर अलग अलग दिशा में जब जा रहा है 10 घंटे, पैंतालीस चालीस किलोमीटर ऊर्ध्व प्रवाह में और अनुप्रवाह में 55 जाने में 13 घंटे। तो आदमी की शांत जल में चाल चाहिए, मतलब एक्स का वैल्यू चाहिए। एक्स का वैल्यू कैसे निकलता है? Downstream speed plus upstream speed divided by two. तो देखिए जहाँ शॉर्ट ट्रिक लगता है वहाँ शॉर्ट ट्रिक लगाने से पीछे मत हटिए, लेकिन इस तरीके के सवाल में आपको पूरा का पूरा सॉल्व करना ही पड़ेगा। तो देखिए यहाँ क्या दिया हुआ है, थर्टी किलोमीटर upstream जाने में प्लस 44 किलोमीटर downstream जाने में जो समय लग रहा है वो लग रहा है दस घंटे, और साथ में दिया हुआ है कि 40 किलोमीटर upstream जाने में प्लस 55 किलोमीटर downstream जाने में जो टाइम लग रहा है वो है तेरह घंटे, ठीक है। तो ये हो गया आपका distance by speed equal to time, तो टोटल टाइम बराबर दस घंटे, यहाँ टोटल टाइम बराबर तेरह घंटे। अब आपको speed of man in still water चाहिए तो downstream स्पीड निकालना होगा, upstream स्पीड निकालना होगा, दोनों निकल जाएगा, दोनों को जोड़ के आधा कर देंगे तो speed of man in still water निकल के आ जाएगा। तो बताइए भाई कैसे सॉल्व किया जाए। मैं देख रहा हूं यहां पे तीस दिख रहा है, यहां पर चालीस दिख रहा है, तो मैं अगर इसको चार से मल्टीप्लाई कर दूं पूरे को और इसको तीन से मल्टीप्लाई कर दूं तो काम आसान हो जाएगा। चार से मल्टीप्लाई करने पर बन जाएगा 120 डिवाइडेड बाय upstream प्लस यहां से आ जाएगा 176 डिवाइडेड बाय downstream बराबर हो जाएगा 40 के। अगर मैं इसको तीन से मल्टीप्लाई करूं बन जाएगा 120 डिवाइडेड बाय upstream, तीन से मल्टीप्लाई करूं तो आ जाएगा 165 डिवाइडेड बाय downstream बराबर हो जाएगा 39, ठीक है। अब देखिए बताइए कैसे कितना वैल्यू आएगा। अब देखिए सिंपल सी बात है, दोनों को माइनस कर देते हैं ना, इन दोनों को माइनस कर देते हैं, माइनस करोगे ये दोनों कट गया, 176 में से 165 माइनस कर दो तो यहाँ पर 11 बटे डी एस आ रहा है और यहाँ पर एक आ रहा है, मतलब सीधी सीधी बात है downstream स्पीड आ गया 11 किलोमीटर प्रति घंटे। अब आपके पास चार इक्वेशन है, एक दो तीन और चार, जो इक्वेशन पसंद आ रहा है, जिस इक्वेशन में आप downstream डालना चाहते हैं डाल दीजिए, उससे क्या होगा आपका upstream स्पीड निकल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं इस वाले में डाल देता हूं, downstream की जगह पे मैं डाल देता हूं ग्यारह, इस वाले इक्वेशन में मैं downstream की जगह ग्यारह डाल देता हूं, ग्यारह डालोगे तो पांच बन जाएगा, पांच दूसरे तरफ जाएगा तो चालीस डिवाइडेड बाय upstream जो है ये बन गया आठ, आठ इसको काटेगा पांच बार, मतलब upstream स्पीड आ गया कि नहीं, upstream स्पीड आ गया कि नहीं, पांच किलोमीटर प्रति घंटे। अब दोनों आ गए downstream और upstream स्पीड, तो एक्स का मान निकालना कौन सी बड़ी बात है, क्योंकि दोनों को जोड़ के आधा ही करना है, दोनों को जोड़ दो तो आ जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन को आधे से बांट दोगे तो यहाँ पर आठ किलोमीटर प्रति घंटे, एट किलोमीटर पर आवर से यहाँ पर वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब मैं यहाँ पर इस वीडियो को रोकता हूं।
इस वीडियो के माध्यम से हमने सीखा boat and stream के सभी प्रकार के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करने हैं। आपके एग्जाम में इससे हाई लेवल का क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। तो सारे प्रकार के क्वेश्चन जैसे जो भी आपके एग्जाम में बन सकते हैं वो भी मैंने बताया, और एक स्टेप आगे जाके थोड़ा सा मैंने डिफिकल्टी लेवल हाई करके बताया, उसमें भी शॉर्ट ट्रिक जहां लगता है वो भी हमने डिस्कस किया। चलिए अब मैं इस वीडियो को यहां पर रोकता हूं, ठीक है। इसी के साथ हमारा जो है टाइम स्पीड डिस्टेंस के तीनों वीडियो के साथ सारा का सारा टाइम स्पीड डिस्टेंस पूरी तरह से कंप्लीट है। आने वाले वीडियो में हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमारा मोटिवेशन हाई रहता है कि जो फ्री ऑफ कॉस्ट जो आपका कोर्स चल रहा है पूरा का पूरा, इसमें और बेहतर हम कंटेंट आपको प्रोवाइड करें, बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ आप SSC CGL और CHSL का प्रिपरेशन कर सकते हैं। थैंक यू सो मच. इन्हीं कुछ बातों के साथ इस वीडियो को यहाँ रोकता हूं। आने वाले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ स्टार्ट करेंगे। थैंक यू सो मच. इस वीडियो में इतना ही।